जब जब इतना शानदार कवि सम्मेलन हो चेयरमैन साहब, और मंच पर सभी कवियों का स्वागत किया जाए, माला पहनाई जाए, तो कोई एक कवि बचना नहीं चाहिए। बचता है तो वो खुद अपना सम्मान कर देता है।
अच्छा ऐसा हुआ क्या?
हालांकि भाई साहब, हालांकि गुजरों को हमेशा हक लेने के लिए आंदोलन करना पड़ता है।
<laughs>
नहीं, ये, ये तो मैं ले लूंगा भैया। आप सभी को माँ शारदे को नमन करता हूँ, आप सभी को प्रणाम करता हूँ, मंच को प्रणाम करता हूँ। शानदार, आपने इतना अच्छा कवि सुनाया और इतने अच्छे कवि बुलाए। पीछे मोबाइल में भैया कुछ कर रहे हैं। I think chatting with somebody, I have no problem, किसी से भी चैट करो, किसी को भी सेट करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक सलाह दे देना चाहता हूं कि सुनहरी जुल्फों वाली डीपी का माथा सपाट भी हो सकता है। सुनहरी जुल्फों वाली डीपी का माथा सपाट भी हो सकता है, और जिसे तुम माधुरी समझ रहे हो वो मांगीलाल जाट भी हो सकता है।
अरे मनोज,
ये टेक्नोलॉजी, इसमें कुछ भी हो सकता है। बाय the way भैया, भैया बाय the way माधुरी भी हो तो भी रूप बदलती है, रूप से या मंत्र लगा के बांध लेगी ये तुझे कोई जंतर लगा के।
आहा,
डीपी देखकर दीवाने न बनो नादान आशिको, सेल्फियां लेती है लड़कियां फिल्टर लगा के। ये फिल्टर का जमाना है। और मैं वीरभूमि मेवाड़ से आया हूं, उदयपुर से, हल्दी घाटी के पास से।
जय जय,
मैं चाहता हूं कि अपने काव्य पाठ की शुरुआत शौर्य, वीरता और पराक्रम की पंक्तियों से करूं।
जिंदाबाद।
हमारे,
ये इसका निजी पराक्रम है।
मेरी बात सुनो, आप मुझे थोड़े लुटे हुए आशिक लग रहे हो, हा? सही कह रहा हूं, हा? तो प्यार में धोखा खाने वालों, बेवफाई का रोना रोने वालों, आप अपनी मोहब्बत की ई केवाईसी करवाइए, आपकी मोहब्बत कहीं नहीं जाएगी।
हाँ।
कोई दूसरा लॉगिन भी करना चाहेगा तो ओटीपी आपके पास आएगी।
<laughs> क्या टेक्निकल शॉट है यार मनोज, जिंदाबाद, लव you बच्चा। <laughs>
अब पांच दस मिनट मेरे को बोलने देना। मैं बहुत, मैं हल्दी घाटी से आया हूं। हम आए हल्दी घाटी से, उस वीर प्रसूता माटी से।
हाँ।
हम आए हल्दी घाटी से, उस वीर प्रसूता माटी से। दरकार कहां हथियारों की, सर फोड़ दे सूखी बाटी से।
वो
हाँ, बाटी फेंक न माथो फोड़ दा। हाँ? इसलिए मेरी बात सुनो ना मेरे भैया, मेरी बात सुनो। चार पंक्तियां आपके लिए मैं शौर्य वीरता पराक्रम की अब पढ़ता हूं कि डरता नहीं किसी के बाप से, न शर्मिंदा हूं अपने आप से। गुंडे हो या दादा, वजीर हो या प्यादा, आदमी कोई कितना भी खतरनाक हो या अमरीकी ओबामा बराक हो, जवाब देता हूं पहले हमेशा अकड़ कर, माफी मांग लेता हूं फिर सीधे पांव पकड़ कर। नहीं, तालियां गलत जगह बजाइए, तालियां आपने गलत जगह बजाई है। यदि आपके रक्त में उबाल आ जाए, शिराएं में रक्त दौड़ने लगे तो ताली अब बजे। माफी मांग लेता हूं सीधे पांव पकड़कर। अपनी हिम्मत, अपने हौसले को कभी तोड़ता नहीं, और जब तक अगला माफ नहीं करे पांव छोड़ता नहीं। इससे ज्यादा वीरता मैं नहीं दिखा सकता। एक बार मैंने कोशिश की थी, घर पे गया, घर पर जाकर पत्नी से वीरता में बोला, मेरे लिए भोजन लेके आओ।
निरीह प्राणी है।
वीरता में ऐसे ही बोलना पड़ता है, मेरे लिए भोजन लेके आओ। लुगाई रोटियां लाई, रोटियों पे घी नहीं लगाया, घी नहीं चोपड़ा। मेरा दिमाग खराब हो गया, मैं कमा के मैं लाता हूं, मेरी रोटियों पे घी नहीं लगाया। वो पंद्रह मिनट तक रसोई में खड़ी रही, कुछ नहीं बोली। पंद्रह मिनट बाद बोले, मैं पंद्रह दिन से कह रही हूं घर में घी खत्म हो गया, घी लाओ, घी लाओ, आप घी लाए क्या? अब उसके हाथ में जो मोबाइल था, उसने उस मोबाइल को फ्लाइट मोड में फेंका। मोबाइल उड़ता हुआ आया, no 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 no, सीधा मेरे माथे पे लगा, बना ना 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 ना। मेरे माथे में यो मोटा घूमड़ा हीकड़ा, जो भी आप कहो वो हो गया। मैंने चुपचाप टुकड़े खाए, बाहर आया, बाहर बुद्धि भाई साहब मिल गए। ये बोले, मनोज यो थारा माथा पे कई वेरो? मैं कि यो मारा माथा पे हीकड़ो वेरो। ये बोले, बाया थोड़ो घी चोपड़ लेतो नहीं। मैं क्यों रे घी वेतो तो यो हीकड़ो वेतो ही नहीं।
मैं प्रैक्टिकल कवि है यार,
अरे आनंद आ गया हो तो जोरदार खुल के तालियां वालियां बजाओ यार,
नैसर्गिक था के हैं इसके।
मजे लो, आनंद लो साहब, लोड नहीं लेना। आप हमेशा ही लेते हो बारह ही महीने, हाँ हमेशा नहीं लेना। हमारे बड़े देश के बड़े बड़े कवि बैठे हैं, मैं छोटा सा कवि हूँ तो कुछ तुकबंदियाँ करता हूँ, कोई विशेष नहीं है। थोड़ा कंफ्यूज भी हो रहा हूँ। You know what is the confusion? Confusion को हमारे इधर अंग्रेजी में कहते हैं डापा चूक। डापा चूक मैं बचपन से ही हूँ। बचपन में मेरी माँ कहती मेरा शेर बेटा, मेरे पापा कहते गधा है साला, गुरुजी कहते उल्लू का पट्टा, दोस्त क्या क्या कहते मैं आपको यहां बता नहीं सकता। लुगाई आई तो सीधा ही जानवर कहने लगी। अब मैं मुंह डाफा चूक हो गयो, मैं मना कुक ढांडा हूं यार।
मैं तो बुद्धि भाई साहब के पास गया, मैं कहा आप बताओ मैं जानवर हूं या इंसान हूं? बुद्धि भाई साहब ने कहा शक्ल से तो मुझे भी पता नहीं चल रहा है। डॉक्टर के पास चल, मैं डॉक्टर साहब के पास गया, हॉस्पिटल के ऊपर लिखा हुआ था पशु चिकित्सालय।
हाँ।
समझ तो मैं वहीं गया कि मुझे ढंग की जगह लाए हैं, फिर भी अंदर गया। मैं कहा डॉक्टर साहब आप बताओ मैं जानवर हूं या इंसान हूं? डॉक्टर साहब ने कहा जांच करनी पड़ेगी। सिरिंज में ब्लड निकाला, परखनली में डाला, मुझे परखनली पकड़ा दी, वो सैंपल पड़े हुए उनके बीच में रख दो। मैंने सैंपलों के बीच में रख दिया। आधे घंटे बाद बोले सैंपल ला। अब मैं बचपन से ही डाफा चूक, न जाने कौन सा सैंपल उठा कर लाया। डॉक्टर साहब के हाथ में थमाया। डॉक्टर साहब ने जांच रिपोर्ट बनाई, उसमें आया आप ऊँटनी हो और तीन महीने से गर्भवती हो। मेरा दिमाग खराब हो गया। मैं गया भाई साहब ये नहीं चलेगा। मैं फिर, अ, योगेंद्र जी भाई साहब के पास गया। मैं कहा आप बताओ। योगेंद्र जी भाई साहब ने कहा अच्छे पंडित जी को बताते हैं। मैं पंडित जी के पास गया, पंडित जी ने कहा तेरी कुंडली ला। कुंडली ले गया, उन्होंने कुंडली को चारों तरफ से देखा, बोले कुंडली में भी समझ में नहीं आ रहा तू जानवर है या इंसान है, पर नवे ग्रह में राहु और केतु की कुदृष्टि है, इसलिए बहुत जल्दी तेरे माथे पे सींग और पीछे पूंछ उगेगी। मैंने कहा पंडित जी कोई उपाय बताओ। तो पंडित जी ने कहा अपने हाथों से काले कुत्ते को रोटी खिलाना। इतने में दूर से एक काला कुत्ता दौड़ता हुआ आ रहा था, कालो गनकड़ो, उसके मुंह में ऑलरेडी रोटी। वो आया, जंप लगाई, रोटी मेरे मुंह में ठूस दी, गप। मैंने कहा पंडित जी ये क्या था? तो पंडित जी बोले लाला यार यूं लग रहा है इस कुत्ते को भी किसी पंडित ने यही उपाय बताया है।
भाई कमाल है यार मनोज यार, अद्भुत है यार।
वह आनंद लो साहब, आप सभी ने मुझे यहाँ आमंत्रित किया, बड़े भाग्यशाली लोग हो, मेरे जैसे व्यक्ति को आमंत्रित किया। संसार का सबसे लकी आदमी आपके बीच में आया है।
ओहो।
संसार का सबसे लकी आदमी, मेरी वजह से सबका फायदा होता है, किसी का नुकसान नहीं होता है। मैं पह-, पहले भारतीय जीवन बीमा निगम में काम करता था, लाइफ इंश्योरेंस करता था, मेरी वजह से सबका फायदा हुआ। आज तक मैंने जिस जिस के बीमे किए सबके पास हुए, नुकसान क्यों करें? मैंने तो मैरिज ब्यूरो खोला, लड़के लड़कियों की शादियां करवाई, मेरी वजह से सबका फायदा हुआ।
टेक्निकल शॉट खेलता है यार।
आज तक मैंने जिस जिस लड़के की शादी करवाई उसकी लुगाई को अभी विधवा पेंशन मिल रही है। मुंबई चला गया एक सेठ के वहां, मैंने कहा सेठ जी मुझे नौकरी पे रखो। वो बोले बिल्कुल तेरे को नौकरी पे रखेंगे, मैंने सुना तू लक्की आदमी है। मैंने कहा हाँ वो तो मैं हूं, तो तेरे आने के बाद मेरी दुकान में बिक्री बढ़नी चाहिए। मैंने कहा why not, बिक्री बढ़ेगी, मैं आ गया हूं। भगवान कसम बिक्री बढ़ी, सबसे पहले उसकी दुकान के सारे सामान बिके।
फिर फर्नीचर बिका, फिर दुकान बिकी, लास्ट टाइम जब आया दोनों किडनियां बिकवा कर आया हूं। अब आप चाहते हो कि अपने लक का प्रभाव यहां नहीं दिखाऊं तो एक बार दोनों हाथ ऊपर उठाकर ढंग से तालियां बजाओ यार, आनंद लो।
भाई वाह यार, क्या ठाके को जो शिल्प दिया है इसने, बहुत प्यारा।
हाँ? हम तो राजस्थान के लोग हैं साहब, राजस्थान के लोग हैं। राजस्थान पर क्या कविताएं लिखें, क्या कविताएं करें।
हम्म,
कवियों ने कविता लिख डाली, कथाकार ने लिखी कथा, बच्चों का बचपन लिख डाला, लिखा ज-, लिखा जवानी जोश तथा, सदियों तक जो अमिट रहेगा, कुछ ने ऐसा लिख डाला, जिसने जैसा देखा इसको उसने वैसा लिख डाला।
लिख डाला।
लिखा हुआ जो आड़ावल पे वो भीलों का शोणित है, धोरों के कण कण पर पढ़ लो गाथा है सब वर्णित है। कहीं प्रेम की लिखी इबारत, कहीं राग है भक्ति का, तलवारों की कलम बनाई हर पन्ना है शक्ति का।
वाह,
त्याग लिखा है, शौर्य लिखा है, वीरों का गुणगान लिखा, और बलिदानों में सबसे ऊपर अपना राजस्थान लिखा।
जिंदाबाद मनोज, वाह वाह, लव you बच्चा।
वाह वाह भाई, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। आपको लगना चाहिए एक ढंग की बात भी कर सकता है,
<laughs>
इसलिए बाकी ढंग की बात नहीं। भाई साहब वो मैं कह रहा था, मैं मुंबई गया था, मुंबई गया, आनंद देखो साहब, थोड़ा आनंद लेना, अपने राजस्थानी का भी आनंद लेना। मुंबई गया था मैं, मुंबई गया जो वहां पे इंडियन आइडल के ऑडिशन चल रहे थे। मैंने बोला यार अपन भी इंडियन आइडल का ऑडिशन देते, सारे गाने याद कर लिए, किशोर कुमार, मोहम्मद रफी सब याद, लता मंगेशकर सब याद कर लिया। और वह सामने गया तो वहां अनु मलिक वो बैठे हुए थे सामने। अब जैसे ही मैंने उनको देखा मेरी डिस्क फॉर्मेट हो गई, मुंह सब भूल गयो।
हम्म।
लेकिन राजस्थान का आदमी, ऊपर से मेवाड़ का आदमी जहां जाता है अपनी संस्कृति लेकर कैसा जाता है, आपको समझ में आ जाए तो आनंद लेना, अपने राती जगह के गीत याद रखना, आनंद लेना। और बोले शुरू करो। मैंने कहा are you ready, sing a song with me, 3 2 1 start. Bheruji बावजी कठे गया, मारे तेल बळ्यो सारी रात। बोले ये क्या है, ये, ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा। कुछ लेटेस्ट हो, कुछ पॉप सॉन्ग हो, कुछ रैप सॉन्ग हो, सुनाओ। मैं कहा अच्छा रैप सॉन्ग वो भी है अपने पास। यो यो मन्यो कुंवारो कोई नहीं पन्यो। Are you ready sing song with me, 3 2 1 start. बारूजी था कठे गया, तेल बड़े मर सारी रात, सारी रात बाबा सारी रात, आके बनाओ बिगड़ी बात, बन जाएगी बिगड़ी बात, थारे जिमाऊंगा पूरी जात, घी का पीपा ले आऊंगा, चांदी का छत्तर चढ़ाऊंगा, घर में मारे शांति नी, बीवी कहना मानती नी, आखो दन दामा दीम, लूका रोटा खाटो जिम, रात अंधारी गेलो चीकणो, मैं दर पुए वन में एकली।
छा गया भैया प्यारे।
अरे अफसर धन पर डांटता, आधा वेतन काटता, नेता रोवे केश ने, लूट रिया है देश ने।
ओह
कहीं बताओ जाऊं कठे, दुख मर में तो आयो अठे। भोपा जी कह के दो, आखा पाती दे दो, जो के वो वो परो करूं, माथो फोड़ू अठे ही मरूं। अब तो चाल मारे साथे, हाकल पटकू मोरा माथे, कर दो मेरा बेड़ा पार। भैरू जी की जय जयकार, जय जयकार बाबा जय जयकार, भैरू जी की जय जयकार, ताली बजाओ बारंबार, भैरू जी की जय जयकार।
वाह, बहुत अच्छे मनोज।
वो बोले ये नहीं चलेगा, नया वक्त है नया। मैंने कहा होगा, हम तो बस भैरू जी के भक्त हैं। बोलो भैरू जी बाबू जी की।
<laughs> अरे वो मन्य देख तो रह गया।
आनंद आ रहा? हाँ, आन-,
<laughs>
मजे लो, आनंद लो, और कुछ भी नहीं है भैया।
श्रोता बड़े मस्त है beawar के, इसमें कोई दो राय नहीं।
पीछे बिल्कुल शानदार श्रोता है, हमारे देश के बड़े-बड़े कवि हमारे बीच।
हाँ।
आपने सभी ने शोले फिल्म देखी होगी।
हम्म।
शोले फिल्म यदि इस वक्त बनती और beawar में बनती तो beawar में राजस्थानी की शोले कैसे होती? आनंद मजे लेना।
<laughs> क्या प्रयोग है यार इसका।
डायलॉग गब्बर, कितने आदमी थे सरदार, हम क्या जाने, हम तो खाली लुगाइयां देख रहे थे।
<laughs> यार क्या पंच है यार ये तो।
अरे ओ सांभा, उठा बंदूक और लगा निशाना इसकी खोपड़ी में। सरदार बंदूक नहीं चल रही है, आपने इसको आधार कार्ड से लिंक कराया या नहीं कराया? कितना इनाम रखे हैं सरकार हमारे ऊपर? सरदार पूरे छत्तीस हजार। झूठला, छत्तीस हजार इनाम कट्ठा है हमारा ऊपर, मारा ऊपर तो पूरा पचास हजार इनाम है। अरे कोई नहीं सरदार, अट्ठाईस परसेंट जीएसटी कटेगा तो छत्तीस ही जाएगा। और अंतिम डायलॉग आपके समझ में आ जाए तो अब पूरा सदन दिल खोल कर पूरा तालियां बजाना।
वाह। हम्म।
पचास पचास कोस तक जब भी बच्चा रोता है तो माँ कहती है बेटा सो जा, बेटा सो जा, वरना गब्बर आ जाएगा। तो बेटा कहता है माँ रहने दे, बेवकूफ मत बना, तेने मुझे यूं ही कह कह के बेवकूफ बनाकर पहले तीन बार सुला दिया, गब्बर तो आया ही नहीं, मेरी प्रॉपर्टी में तीन हिस्सेदार और आ गए।
<laughs> क्या कवि के एक बात कहने का सलीका देखो आप।
आनंद लो साहब, थोड़ा पांच सात मिनट और बोल लूं, पांच सात और मिनट लो।
हाँ हाँ मन्यो बापड़ो देखते रह गयो।
अबे जा, मत बोल जा, हाँ ये भी नहीं बोलेगा, ड-, मैं डर लगे मैंने यार वैसा यार। हाँ आनंद मिल लो। हमारे बहुत शानदार यहाँ के मेरे मित्र और बड़े भाई देवेंद्र जी सलमाबादी अग्रवाल यहाँ पे बैठे हुए हैं, मैं उनकी उपस्थिति को भी प्र-, प्रणाम करता हूँ। महेंद्र जी, महेंद्र जी, वो पहले भी भूल गया था, महेंद्र जी सलमाबादी, आनंद लेना साहब। मैं तो छोटे से गांव से, मावली जंक्शन से यहाँ तक आया हूँ, आपके बीच में आया हूँ। भैया पीछे फिर से मोबाइल में कुछ कर रहे हैं। मुझे तो लगता है कि दिल की जमीन पर मोहब्बत की बस्ती बसा रखी है, लगता है मेरे बाबू ने कोई सोना फंसा रखी है।
हम्म।
हाँ? आजकल ये सोना बाबू ज्यादा ही चल रहा है। सोना बाबू क्या कर रहा है, मेले बाबू क्या कर रहा है, छोना बाबू खाना खाया, छोना बाबू पानी पिया, छोना बाबू पार्टी करेंगे, छोना बाबू घूमी चलेंगे, छोना बाबू जीन्स दिलाएगा, छोना बाबू मूवी दिखाएगा, छोना बाबू फोन दिला दे, सिम मेरा रिचार्ज करा दे, लव पे मेरी चर्चा करना, सोना बाबू खर्चा करना, पैसों का हो गया घाटा तो सोना बाबू। और सोना मिल गई टक्कर में, बाबू फंस गया चक्कर में, क्लेश करे और कांड करे, रोज नई डिमांड करे, बाबू उससे डरता है, मांगे पूरी करता है, चाटा मारे रोने न दे, सोना बाबू सोने न दे, गाड़ी बिक गई बिक गया बंगला, सोना बाबू हो गया कंगला, किस्मत में अब बाटा तो सोना बाबू। बोलो सोना मैया की, बोलो बाबू भैया की। मैं उंदरा, अरे वाह, उंदरा सुना, उंदरा, उंदरा सुनाओ, उंदरा नहीं मन की सुनाऊंगा मैं। हाँ?
हाँ, मन्य, मन्य बापड़ देखते थे।
हाँ भाई, भाई साहब एक कविता की फरमाइश कह रहे हैं, देश पर एक राजनीति पर मैंने एक व्यंग लिखा है, मजे लेना आनंद के लिए। कड़ी पार्टी हमारा भाई साहब कहीं लेना देना नहीं है।
हम्म।
आजकल ना देश री हालत घनी खराब वेगी, राजनीति जाने वना हिजी राब वेगी, छाछ कठिनी जैरी ने दाना कठिनी जैरा, नार ने चारा रा पूड़ा बैरा, ऊंदरा मनक्या ने खैरा, बकरिया डाचा बर्री, लोमड़िया आकाश में उड़ रही, गंडकड़ा रे पंख आई गया, वांदरा हड़किया वे गया, बकरिया डाचा बर्री, लोमड़िया आकाश में उड़ रही, कबूतरा कबूतरा हाँप ने होद रिया है, रोजड़ा खेतारी रखवाली कर रिया, खरगोशा खजूर पे चढ़ रिया और घोड़ा एला मेला फर रिया। मुझे भूल गया, भूल भूल गया आनंद, मैं थोड़ा भूल गया।
कोई बात नहीं, हिंदी में सुना दे। <laughs>
एक बार तालियां वालियां बजा दो साहब। हाँ?
बहुत पुरानी रचना है इसकी।
आजकल देश री हालत घनी खराब हैगी, राजनीति बना जी राब वेगी, छाछ कटीनी जेरी ने दाना कटीनी जेरा, नार ने चारा रा पूड़ा बईरा, ऊंदरा मनक्या ने खैरा, बकरिया डाचा भर्री, नार ने चारा रा पूड़ा बकरिया डाचा भर्री। मैं वास्तव में भूल गया भैया, कविता नहीं बोलूंगा, अब मैं दूसरी बोलूंगा।
<laughs>
हाँ, हम लोग कौन हैं, आप लोग कौन हैं, हम इतना शानदार उत्सव कर रहे हैं, इतना आनंद कर रहे हैं, ये कवि कौन है?
हम्म। हम्म।
कुछ पंक्तियां आपके बीच में रखना चाहता हूं कि सब जीव जगत से नाता है, सब जीव जगत से नाता है, वसुधा के भाग्य विधाता है, बलिदानी पथ पर चलते हैं, तप तप के तप में जलते हैं, संताप सभी सह लेते हैं, जो मिले अभाव रह लेते हैं, जीवन में स्वाभिमान रहा, रामायण जिनका गान रहा, सम्मान करे हम संतों का, गुणगान करे श्रीमंतों का, सीने में सीने में आग समेटे हैं, केसरिया वस्त्र लपेटे हैं, कहो गर्व से सनातनी हम श्री राम के बेटे हैं।
हम्म। हाँ। वाह।
बहुत अच्छे।
आधार उन्हीं से है अपना, संसार उन्हीं से है अपना, सब माया वो ही रचते हैं, सांसों में वो ही बसते हैं, रमते हैं वो ही कण कण में रटते हैं, जिनको हर क्षण में कष्टों के तारणहार वही, भक्तों के पालनहार वही, कष्टों के तारणहार वही, भक्तों के पालनहार वही, जो क्षीर सिंधु के पेटे हैं वो शेष नाग पर लेटे हैं।
वाह,
कहो गर्व से सनातनी हम श्री राम के बेटे हैं। और अंतिम पंक्तियां, वो आराध्य हमारा कौन है, मुझे ढंग से तालियां बजाकर विदा करना यदि मैंने आपका सही कविता पाठ किया हो, मनोरंजन किया हो, आनंद दिया हो तो।
जिंदाबाद। हम्म,
कि सब देवों में अवतारों में, सब देवों में अवतारों में, धरती में चांद सितारों में, शाखा में पत्तों मूलों में, खुशबू है वही फूलों में, पंछी में कीट पतंगों में, सृष्टि के सारे रंगों में, शबरी के जूठे बेरों में, वो जन्म मरण के फेरों में, आरंभ वही है अंत वही है, पवन पुत्र हनुमंत वही, करथाम करथाम सहारा देते हैं, जीवन की नैया खेते हैं।
आहा,
कहो गर्व से सनातनी हम श्री राम के बेटे हैं, हम श्री राम के बेटे।
वाह वाह वाह। वंस मोर, ये पैदा हुआ था जब भी मोहल्ले में ऐसी ही आवाजें आई थी, पर इसके माता-पिता ने नोटिस नहीं लिया। मुझे अच्छा लगा कि जिन कवियों को हमने बुलाया आप उनको बार-बार सुनना चाहते हो। मुझे ध्यान रहेगा, अवसर आने पर मैं उनको सुना पाऊँ। बहरहाल एक लंबी फहरिस्त मेरे पास है, लगभग ग्यारह बज चुके हैं और अभी तक मात्र दो कवियों का कविता पाठ हुआ है। हम चाहते हैं कि पूरा एक एक बार सभी कवियों को आपको सुनने का अवसर मिल जाए। दूर दूर से सभी कवि आए हैं तो दूर दूर से श्रोता भी आए हैं। इस कवि सम्मेलन में आज लगभग पचास साठ सौ किलोमीटर के एरिए से कवि सम्मेलन सुनने के लिए लोग यहाँ पर, यहाँ पर आए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इतनी संख्या में यहाँ पहली बार कवि सम्मेलन हो रहा है, पर माताएं बहनें भी बड़ी संख्या में यहाँ पर कविता सुनने आई है। इससे पता चलता है कि beawar में एक अच्छा वातावरण है हर चीज़ का। मैं जिन्हें बुलाना चाहता हूँ वो माँ सरस्वती की लाडली बेटी हैं। अच्छा, आप बड़े अद्भुत आदमी हो यार। संसदीय कार्रवाई के दौरान जन्म हुआ होगा आपका। अरे भाई साहब विमल जी प्रणाम आपको। अरे क्या बात है, याद आ गया मुझे बहुत बरसों पहले जब मैं यहाँ आया करता था, उन्नीस सौ नब्बे से मेरा यहाँ आना जाना शुरू रहा। विमल जी के साथ मुड्डा क्लब में बैठ करके बहुत रातें गुजारी है। कई सारे पत्रकार उसमें वहाँ बैठ करके, कवि लोग, साहित्यकार रामविलास जी जांगिड़, सुरेंद्र दुबे जी, श्याम अंगारा जी, हाँ, और उस समय में अनिल लोढ़ा जी भी आते थे कभी-कभी और बैठ करके बातें किया करते थे। रात रात भर गुजर जाती थी और शब्द की साधना होती रहती थी। आज इस मंच पर जितने कवि हैं उनमें दो कवित्रियां भी यहाँ पर माँ सरस्वती की लाडली बेटी बैठी हैं।
बहुत धन्य है ये पहला समारोह नगर परिषद का जिसमें इतनी मात्रा में माताएं बहनें भी यहाँ बैठी हैं और कविता सुन रही है, जबकि ये समय तो इनका टीवी पर नाटक देखने का होता है। इस समय में माताएं बहनें टीवी पर नाटक देखती हैं और अगर नहीं देखने दो तो शुरू कर देती हैं। हमारे देश में आ गई वो एकता कपूर, जिसने घर घर की एकता को कपूर की तरह उड़ा रखा है। क्या सीरियल बनाती है वो, इसका चक्कर उसके साथ, उसका चक्कर उसके साथ, उसका चक्कर उसके साथ। सीरियल का नाम पवित्र रिश्ता। वाह रे पवित्र रिश्ता। इन रिश्तों से जो संतानें पैदा हो रही है उनके लिए एक अलग सीरियल बनाया हुआ है, ये रिश्ता क्या कहलाता है। साले इस देश में इतने मर्डर नहीं हुए जितने सीआईडी ने सॉल्व कर दिए। बड़ी बात तो ये कि सुंदरियां आती विज्ञापन में और हमसे सवाल पूछती है, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? मैं कहता हूं नहीं भाई, मैं तो ऊपर से ही डाल लेता हूं। ऐसे विसंगति भरे वातावरण में टेलीविजन पर नाटक देखने का मोह छोड़कर माताएं बहनें यहां पर आई हैं। मैं इन्हों भी सरस्वती पुत्रों की तरफ से प्रणाम करता हूं और आप सभी का प्रतिनिधित्व करने वाली मां सरस्वती की लाडली बेटी आदरणीय दीपा सैनी यहां पर मौजूद हैं। ये प्रेम, प्यार, श्रृंगार, मनोहार, आनंद की कवयित्री है। ये राजस्थानी में भी सुनाती है, हास्य भी सुनाती है, प्यार भी सुनाती है। अपने देश में एक नया नया त्योहार आया आजकल, वो अपन चौदह फरवरी को मनाते हैं, प्रेम चौदस, हम्म, कुंवारों की आखा तीज। मैंने कहा दीपा जी मैं भी एक लड़की से प्रेम करता हूं, उसको उपहार देना चाहता हूं, गिफ्ट देना चाहता हूं, क्या दूं? ये बोली सोने की रिंग दे दो। मैंने कहा नहीं, कोई बड़ी चीज बता। बोले ट्रैक्टर का टायर दे दे। प्रेम प्यार जब आक्रोश की भाषा पड़ता है तो कुछ कुछ स्मित मुस्कान सी जो लोगों के चेहरे पर आती है, वैसे ही अनुष्ठान की जादूगरने का नाम दीपा सैनी होता है। मैं इस मुकाम पर उन्हें बुलाना चाहता हूं, पूरा सदन जोरदार ताली के गड़गड़ाहट से निमंत्रण दें दीपा सैनी। हाँ, मेहरबानी करके थोड़ी सी मर्यादाओं का भी ध्यान रखें कि इस शहर में आई हुई बेटी आपकी मेहमान भी हैं। क्या बात है, माइक को वापस कुंवारा कर दिया तूने तो। Thank you दोस्त, thank you.
सभी को सादर प्रणाम। माँ शारदे के चरणों में वंदन रखती हूँ, अपना नमन करती हूँ और चेयरमैन साहब को विशेष आभार, साधुवाद जो आपने ये शुरुआत करी, ये पहल करी, ये एक साहित्यिक अनुष्ठान यहाँ पर आज रखा। नगर पालिका के जितने भी, इस परिषद के जितने भी अधिकारी हैं, आला अफसर हैं, उनको भी मैं बहुत बहुत नमन करती हूँ जो इतनी अच्छी शुरुआत आप कर रहे हैं। मेरे बैचमेट भी यहाँ पर हैं, केसी मीणा जी जो यहाँ पर ऐसा ही हैं, और उनको भी बहुत बहुत साधुवाद के बहुत अच्छी व्यवस्था आपने करी है। प्रबुद्ध मंच को भी प्रणाम करती हूँ, आप सबको प्रणाम करती हूँ और आज्ञा चाहती हूँ अपना काव्य पाठ शुरू करूँ।
निवेदन पढ़िए।
बहुत शानदार आप सुन रहे हैं, बहुत प्रबुद्ध, बहुत सुधी श्रोता आप हैं। एक बार जोरदार तालियां अपने लिए। आपने सबको बहुत प्यार दिया, आशा करती हूँ कि मुझे भी उतने ही प्रेम से सुनेंगे आप। सबसे पहले चार पंक्तियां इसी शहर के लिए पढ़ना चाहती हूँ, स्वागत कीजिएगा कि समय पे ही ताली बजाइएगा। ये भाई साहब भी बहुत उत्सुक हैं। एक तो इनका टेस्ट समझ में नहीं आ रहा है, कभी तो ये उन पे वारफेयर करते हैं, कभी इनके लिए सीटी बजाते हैं, और जब मैं आई तो हू हू करने लग गए। ये भी कंफ्यूज्ड है। आप कहें तो सबसे पहले चार लाइनें इन्हीं पे पढ़ दूं मैं, थोड़ा सा आवाज आए मेरे को पूरी चारों तरफ से आदेशित कर दीजिए, हम थोड़ा जुड़ेंगे पहले। विकास भाई साहब भी मौजूद है, प्रणाम भाई साहब। तो सबसे पहले चार पंक्तियां इन्हीं के सम्मान में पढ़ देती हूँ। सबसे आगे बैठे हुए हैं, पलक पावड़े बिछा के, देखिएगा इनका टेस्ट कैसा है और आप बताइएगा बात पहुंच जाए तो।
हम्म, पढ़िए।
इनके टेस्ट की बात कर रही हूँ कि न वो इकरार करता है, न वो इजहार करता है, न वो इकरार करता है, न वो इजहार करता है, ये कैसा आदमी है, आदमी से प्यार करता है।
हाँ। <laughs>
अगर आप तक लग गई हो तो जोरदार तालियां फिर से हो जाती। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और रामनवमी का पावन अवसर है, श्री राम जी का आपने बहुत अच्छा मंच सजाया है और मैं रामनवमी की शुभकामनाएं आपको देना चाहती हूँ। तो मेरे ठाकुर, मेरे आराध्य और श्री राम के चरणों में अपनी पंक्तियां रखती हूँ और ये काव्य पाठ शुरुआत करती हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है, पढ़िएगा।
हम्म, बीच मझधार में जब अटक जाते हैं, बीच मझधार में जब अटक जाते हैं, राम आकर खिवैया मेरे बन जाते हैं, राम आकर खिवैया मेरे बन जाते हैं। शब्द माला मेरी जब बिखर जाती है, शब्द माला मेरी जब बिखर जाती है, राम आकर सवैया मेरे बन जाते हैं, राम आकर सवैया मेरे बन जाते हैं। और अगली पंक्ति पर आपकी तालियां बजेगी। प्रेम के भाव से देखती हूँ उन्हें, प्रेम के भाव से देखती हूँ उन्हें, प्रेम के भाव से देखती हूँ उन्हें, राम आकर कन्हैया मेरे बन जाते हैं, राम आकर कन्हैया मेरे बन जाते हैं, राम आकर कन्हैया मेरे बन जाते हैं।
हम्म। हाँ वाह। बहुत अच्छे।
और ये शहर बहुत प्यारा है। आपके लिए चार पंक्तियां कर रखती हूँ कि के मिठाइयों में भी मिठास, के मिठाइयों की भी जो मिठास है उसे घेवर कहते हैं, जो मिठाइयों की भी मिठास है उसे घेवर कहते हैं, और जो भाभियों को सबसे खास हो उसे देवर कहते हैं।
हम्म। वाह।
आप, आप मंच पे ही आ जाइए ना, ये बहुत उत्सुक हैं।
इतना निमंत्रण मत दो, ये ठेठ साथ चले जाएंगे जयपुर तक।
नहीं फिर, फिर आप यहीं रहिए। <laughs> तो सुनिएगा कि मिठाइयों में भी जो मिठास हो उसको घेवर कहते हैं, जो भाभियों को खास हो उसे देवर कहते हैं। और इस शहर के लोग बड़े प्यारे हैं दीप, जिस शहर को आवाज नहीं आई, जिस शहर को अरे वाह, बहुत बढ़िया। आपके शहर के लिए और आप लोगों के लिए जोरदार तालियां एक बार। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा सुनते हैं आप, बहुत अच्छे सुधी श्रोता हैं। आज काव्य पाठ का मुझे भी आनंद आ रहा है क्योंकि आप गुणीजन हैं, क्योंकि यहीं से जो काव्य पाठ की शुरुआत हुई है और आज फिर से नई शुरुआत आपने करी है, उसके लिए साधुवाद। आगे सुनिएगा कि
<clears throat> मैं एक प्रार्थना करता हूं, ये राम पर, कृष्ण पर, ज्ञान पर हमारे योगेंद्र शर्मा जी बहुत सुनाएंगे।
जी
आपको जिस व्यवस्था के लिए निवेदन किया जा रहा है वो ये है कि रुकी हो रवानी तो किस काम की है। वाह वाह करो। रुकी हो रवानी तो किस काम की है, हो अधूरी कहानी तो किस काम की है, न संभले बुढ़ापा तो किस काम का है, और न बहके जवानी तो। तो आप तो वो सुनाओ जिसके लिए बुलाया गया है। कोई फड़कता वड़कता सा गीत सुनाओ ताकि इनको, यहाँ ब्यावर का मतलब है कि ब्याह योग्य वर बहुत है।
देखो क्या है कि जो संचालक महोदय होते हैं ना, इनको बीमारी होती है बीच बीच में बोलने की। संसार में ईश्वर ने बहुत सुंदर दो रचना बनाई है, एक नर और एक नारी, तीसरी एक गड़बड़ है।
हम्म।
जिनके समझ में आ गई होगी वो ताली बजा सकते हैं।
जिनके लिए मैं मर गया उनका ये हाल है। ईंटें चुरा कर ले गए मेरी मजार से।
पढ़िए।
तो सुनिएगा आप कि आप, मैं आप ही की बात पे आती हूँ कि कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसने जीवन में मोहब्बत ना की हो।
हाँ। क्या बात है।
और मुकम्मल जहाँ किसी को नहीं मिलता, मुकम्मल जाने वो कैसे लोग थे जिनके प्यार को प्यार मिला।
हाँ हाँ।
तो प्यार किसी को नहीं मिलता, दिल ज़्यादा टूटते हैं। और आज तक हमने इतनी प्रगति कर ली, चाहे अमेरिका ने प्रगति कर ली, पर कोई ऐसी मशीन नहीं बनाई जिससे वो नाप सके कि दिल में कितना दर्द है।
क्या बात है, वाह वाह।
सबसे पहले किसने किसको धोखा दिया, किसने छोड़ा, ये मशीन आज तक नहीं बनी। चार पंक्तियां सौंप रही हूं, तालियों से स्वागत कीजिएगा।
स्वागतम।
कि हम्म, कि दिल की बात पत्थर से कभी भी की नहीं जाती।
जिंदाबाद।
तालियों सुनिएगा ताल से। कि दिल की बात पत्थर से कभी भी की नहीं जाती, हमें आती है उनकी याद पर उनको नहीं आती।
बहुत अच्छे।
तड़प कर मोम तो पिघली मगर पत्थर नहीं पिघला। तड़प कर मोम तो पिघली मगर पत्थर नहीं पिघला। और अगली पंक्ति में आपकी ताली बजेगी। समझ आती है जग को बात बस उसको नहीं आती।
वाह।
समझ आती है जग को बात बस उसको नहीं आती। कि दिल की बात पत्थर से कभी भी की नहीं जाती।
बहुत अच्छे। बहुत अच्छे दीपा जी।
और राजस्थान से हम बिलोंग करते हैं, राजस्थान में हमारा मान है, राजस्थान की धरा से आते हैं कि बोली बोलो आपनी, कि बोली बोलो आपनी बड़ो अडावण मान और जियो छाती ठोक के मत से वो अपमान।
हम्म। हाँ। वाह।
आपकी राजस्थान की धरा के लिए जोरदार ताली एक बार आप बजा दीजिए। एक राजस्थानी का गीत आपके बीच में रख रही हूँ, एक मस्ती का गीत आपके बीच में रख रही हूँ, सुनिएगा कि ऐसी कोई भी महिला, महिला नहीं है जिसको जेवर प्यारा नहीं है।
हाँ। हम्म।
सब बोलते हैं हमारा तो जेवर गड़ा दो, क्यों कौन चाहे बन तो। तो एक राजस्थानी गीत, महिला शक्ति भी यहाँ बैठी है, नारी स्वरूपा बैठी है, आज आप ही का दिन है, हमारा ही दिन है, तो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिएगा। एक गीत पढ़ रही हूँ राजस्थानी आपके बीच में।
हम्म हम्म।
हम्म, ये पैरोडी एक। हम्म, हमारा अलीजा सरदार थे तो हो जाओ तैयार, हमारा अलीजा सरदार थे तो हो जाओ तैयार, माने जेवर घड़ा दो राजी राजी रसिया, माने जेवर घड़ा दो राजी राजी रसिया, मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया, हो मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया, हो मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया।
वाह। वाह।
देखो राजस्थानी गीत ऐसे नहीं सुनते, राजस्थानी गीत ताल से सुनते हैं।
बहुत अच्छे।
तो तालियां साथ में बजाते रहिएगा, सुनेगा कि ओ मारे चुड़ले मांडाल्यू थारो नाम रसिया। और क्या कहती है, होते तो जाता रे वो शेर मासे काड़ो मत बैर, होते तो जाता रे वो शैर मासे काड़ो मत बैर, मैं तो मांगू नहीं थोड़ो ल्याओ पायल को जोड़ो।
वाह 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 वाह।
होते तो जाता रे वो शैर मासे काड़ो मत बैर, मैं तो मांगू नहीं थोड़ो ल्याओ पायल को जोड़ो। मारी पायल के सागे ल्या जो चार बिछिया, मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया। हो मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया।
बहुत अच्छे।
और क्या बोलती है कि हो माने एक घड़ा दो हार सुआ दो लहंगो झलरीदार, हो माने एक घड़ा दो हार सुआ दो लहंगो झलरीदार, मारे एक घड़ा दो मुंदड़ी ल्याओ जोधपुर सु चुनड़ी, मारी पाड़ोसन के चाले रे कटार रसिया।
वाह। <laughs> रसिया है वो। <laughs> डायरेक्ट अपील पहुंच गई वहां, कालजे में उतर रही है।
कि कोई मगरूर बैठा है, कोई मजबूर बैठा है, कोई मशहूर बैठा है, कोई मगरूर बैठा है।
वाह। ओ
बस ताली वही बजाएगा जिसे समझ में आएगी। तो आप, आपकी समझ में आ रही है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है? ओ मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया, ओ मारे चुड़ले मंडाल्यू थारो नाम रसिया, मारी पाड़ोसन के चाले रे कटार रसिया।
हाँ, बढ़ गई। बहुत अच्छा,
कि जो मस्त हैं अपनी मस्ती में, हम दीवानों की बस्ती में लेकर के तराने आए हैं, हम गीत सुनाने आए हैं, हम गीत सुनाने आए हैं।
क्या बात है, वाह,
इन आंखों के कुछ नजराने, इन आंखों के कुछ नजराने, इन अधरों की कुछ मुस्काने, हम हंसने हंसाने आए हैं, हम गीत सुनाने आए हैं, हम गीत सुनाने आए हैं।
बहुत अच्छे।
जोरदार तालियों से एक बार आदेशित कीजिए। और एक बहुत ही आपने बहुत चेयरमैन साहब बहुत पावन मंच सजाया है, और अगर मैं कोई ऐसा गीत ना पढ़ूं तो ये तौहीन होगी साहित्य की। मैं एक सुंदर सा गीत पढ़ने जा रही हूँ जिसमें सभी पात्रों को इंगित करती हूँ, जिसमें राम है, कुंती है, भीम है, शिव हैं। ऐसे कोई देवी देवता या हमारे सनातन धर्म का ऐसा कोई भी पात्र नहीं जो छूट गया हो। और प्रश्न रख रही हूँ, हर व्यक्ति पर प्रश्न है, वो ईश्वर जो है वो करता है, वो कारक है, और कैसे कैसे विनाश काले विपरीत बुद्धि होती है और कैसे कैसे सद्बुद्धि आती है। तो सुनिएगा, एक मार्मिक गीत पढ़ने जा रही हूँ, इसको मान दीजिएगा,
हम्म। बुद्धि की बात हो रही है। हाँ चलिए।
इसको मान दीजिएगा कि सुनिएगा। बुद्धि की बात इसलिए हो रही है क्योंकि इसी सनातन धर्म में मैत्रेयी हुई है, इसी सनातन धर्म में गार्गी हुई है जो बैठकर शास्त्रार्थ करती थी।
हम्म। क्या बात है।
जोरदार तालियां उन देवियों के लिए। इसी सनातन धर्म में सबसे पहली कवित्री हुई है मीराबाई, सबसे पहली कवित्री मीराबाई हुई है। तो सुनिएगा, इस गीत का स्वागत कीजिएगा। एक बहुत ही मार्मिक गीत, बहुत संवेदनशील गीत आपके बीच में रख रही हूँ। मंच भी अपना साथ दे मेरा। हाँ। हर चौखट पे प्रश्न खड़े हैं, मर्यादा को मुंह इठलाए।
हम्म।
हर चौखट पे प्रश्न खड़े हैं, मर्यादा को मुंह इठलाए। किसने क्यों कर लांगी दहरी, किसने कितने कष्ट उठाए।
क्या बात है।
किसने क्यों कर लांगी दहरी, किसने कितने कष्ट उठाए।
उठाए।
सुनिएगा कि कोई वचन को वचन ही माने, श्री राम, कोई वचन को वचन ही माने, कोई वचन को आजमाए। कोई पुत्र के मुख को तरसे, कोई नदी में पुत्र बहाए। कोई पुत्र के मुख को तरसे, कोई नदी में पुत्र बहाए। और अगली पंक्ति है कि कोई एक वर्ण को तरसे। आप खुद सोचेगा वो पात्र कौन सा है कि कोई एक वर्ण को तरसे, कोई पांच पति भी पाए।
हम्म।
कोई एक वर्ण को तरसे। मैं देखना चाहूंगी आप कितने सुधी श्रोता हैं और मेरा यकीन है कि आप बहुत अच्छा सुनते हैं, साहित्य की गाथा है। जिस जो पंक्ति आपको समझ में आए, जो पात्र आपको समझ में आए, उस पर तालियां जरूर बजाइएगा कि कोई एक वर्ण को तरसे, कोई पांच पति भी पाए।
स्वागत है।
कोई जीवित प्रेम को तरसे, कोई मरकर कृष्ण को पाए।
वाह वाह।
कोई जीवित प्रेम को तरसे, कोई मरकर कृष्ण को पाए। हर चौखट पे प्रश्न खड़े हैं, मर्यादा को मुंह इठलाए। किसने क्यों कर लांगी दहरी, किसने कितने कष्ट उठाए।
वाह।
और सुनिएगा आगे कि किसने क्या क्या किसके साथ हुआ। पुरुष की सबसे बड़ी बात यह है कि उसी स्त्री पर उसका मन आता है जो स्त्री पवित्र है, पावन है। इंद्र के पास में उर्वशी, रंभा, हर तरह की, उसके पास में उर्वशी, रंभा तरह की नर्तकियां थी, एक से एक सुंदर महिलाएं थी, पर फिर भी उसने अहिल्या को छला, फिर भी उसने अहिल्या को छुना। अगली पंक्ति पर हाथ उठा के ताली बजाइएगा कि कोई इंद्र क्यों कर इंद्र ऋषि का रूप धरे क्यों, इंद्र ऋषि का रूप धरे क्यों, क्यों कर चंदा बांग लगाए। इंद्र ऋषि का रूप धरे क्यों, क्यों कर चंदा बांग लगाए। कोई घर के भीतर आया, कोई घर से बाहर जाए।
वाह!
कोई घर के भीतर आया, कोई घर से बाहर जाए। हर चौखट पर प्रश्न खड़े हैं। और अगला प्रश्न इंगित कर रही हूँ भगवान शिव पर, सुनेगा कि कोई मन की मती चले, कोई मन की मती चले और कोई मन को राह दिखाए।
हम्म। स्वागत है। वाह!
कोई मन की मती चले और कोई मन को राह दिखाए।
मती
कोई जोगी विवाह करे और कोई तुलसीदास कहाए।
आहा!
कोई जोगी विवाह करे और कोई तुलसीदास कहाए। हर चौखट पर प्रश्न खड़े हैं। और अंतिम पंक्ति सौंपती हूँ, आप स्वागत कीजिएगा इस ब्यावर को कि कोई मन की मती चले और कोई तुलसीदास कहाए। और अंतिम पंक्ति सुनिएगा कि हम्म, कोई छप्पन भोग लगाए, कोई छप्पन भोग लगाए, कोई झूठे बैर भी खाए।
हम्म। भोग लगाए। क्या कहने?
कोई छप्पन भोग लगाए, कोई झूठे बैर भी खाए। मैं डर गई
नहीं नहीं, रोज रात को ऐसे ही करते हैं, घर पे करते तो आदत पड़ी हुई है। जगदम्बा देखते ही प्रणाम करते हैं ये।
कि इन्हीं की दुआओं ने बचा रखा है सरमाया मेरा, कि इन्हीं की दुआओं ने बचा रखा है सरमाया मेरा, वरना तो रहता है दिल घबराया मेरा।
इनकी हाँ। ओह! क्या बात है, बड़े जिंदा दिल श्रोता हैं यहाँ के ब्यावर के, इसमें कोई दो राय नहीं।
बहुत बहुत
मस्ती लेते हैं, देखो उनके मन में कोई पाप नहीं है। आप अन्यथा मत बना,
देखो, इन्होंने ताली बजा, ये जो बहुत अच्छा पढ़ रहे थे, इन्होंने उनको हजार रुपए दिए, मैंने इनको पाँच सौ रुपए दिए कि ऐसा करना है।
ज्यादा दे दिए तो।
अच्छा, अच्छा काम कर <laughs> अच्छा काम कर रहे हैं, पर आपने बहुत संवेदनशील गीत के बीच में एक बहुत अच्छा
अरे ये इस कवि सम्मेलन की जान है आज।
क्या ब्रेक मारा है।
जब जब कवि सम्मेलन को कोई आंच आएगी यही बचाएंगे। <laughs>
नारी शक्ति यहाँ बैठी है और मैं अब यहाँ पर एक संदेश देके जा रही हूँ बच्चियों को सनातन धर्म के नाम पर।
जिंदाबाद।
अगर मैं ये ना करूं तो फिर क्या मतलब है हमारा।
हम्म।
सुनिएगा कि संदल मन की पटशीला पर, कि संदल मन की पटशीला पर कोई राजा राम लिखे, करो वर्ण तुम सनातनी का तो ऐसा परिवार मिले, और भाई मिले लक्ष्मण के जैसा, भाई मिले लक्ष्मण के जैसा, पिया के राजा राम मिले। जय श्री राम।
भाई वाह वाह वाह
और कब तलक नकारोगे मुझे, फिर एक दिन पुकारोगे मुझे, और तब तक तो मैं संवर जाऊंगी, फिर क्या खाक संवारोगे मुझे।
वाह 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 जिंदाबाद।
जोरदार तालियां आपके लिए। धन्यवाद।
जा
श्री राम।
वाह, बहुत ही अद्भुत कवि सम्मेलन यहाँ पर सुना जा रहा है और किया जा रहा है और हो रहा है। हम यहाँ आए नहीं, कहाँ चले सर? मेरी शुभकामनाएं हैं आपको कि आप सफलतापूर्वक मतदान करके वापस आएंगे। जब ये वापस आएंगे <laughs> चेयरमैन साहब, आपकी जिंदा दिली है कि आपको चाहने वाले लोग यहाँ पर पूरे आनंद के साथ मौजूद हैं। आदरणीय राम गोपाल जी भी आगे हैं, ये भी बड़े साहित्य प्रेमी हैं और लिखने वाले व्यक्ति हैं। और मैं इनसे प्रार्थना करता हूं कि अभी मेरी दुकान चल रही है, कृपया आपकी दुकान को थोड़ी देर रहने दो। मैं, मैं दे दूंगा सबको, मैं दे दूंगा। हम यहां आए नहीं हैं सिर्फ गाने के लिए, लाए हैं हम रोशनी सारे जमाने के लिए। जिस चेतना के साथ दीपा जी ने इस कवि सम्मेलन में अपनी उपस्थिति दी, वह निश्चित तौर से प्रणम्य है। और देखो, एक सूचना मैं यहां पर देना चाहता हूं, 140 करोड़ से ज़्यादा की आबादी है हमारे हिंदुस्तान की, पर आज भी कमिश्नर साहब हिंदी कवि सम्मेलन के मंचों पर हिंदी की कवयित्रियों की संख्या 140 भी नहीं है। उसमें से अगर जो टॉप की मेरिट बनाई जाए 10 कवयित्रियों की, तो आज जो दो कवयित्रियां यहाँ पर हैं, कविता जी और दीपा जी, वो यहाँ पर आई। एक बार जोरदार तालियां इनके लिए यहाँ पर बजाई जाए। और जब ये प्रेम प्यार के गीत सुना रही थी तो हमारे ब्रदर, इनमें भी मस्ती आ रही थी, हाँ, और इन्होंने पूरा रस लिया, इनकी कोई गलती भी नहीं, क्योंकि ज्ञानी नाम अपि चेतांसी देवी भगवती ही सा बलादा कृष्ण मोहाय महामाया प्रियच्छति। छोटे मोटे आदमियों की तो सामर्थ्य की बात ही क्या, ज्ञानी नाम अपि चेतांसी, बड़े बड़े ज्ञानी ध्यानी भी, ये तो माया है, इसको देख के मोहित हो जाते हैं। हाँ, ऐसी स्थिति में इनको देखकर, अरे मैं विमल जी भाई साहब कुछ दिन पहले मुंबई यात्रा पर था, मैंने देखा बियर बार के बाहर बैठा हुआ एक छोरा दारू पीते हुए रो रहा। उसको पूछा, भैया तू क्यों रो रहा? बोला, मैं जिस लड़की को भूलना चाहता हूं उसका नाम याद नहीं आ रहा है। उस दौर में इस महामाया का, अरे ये तो अनुष्ठान ही जगदम्बा का चल रहा है, इसे प्रणाम ही किया जा सकता जिस भाई ने किया है। मैं इसकी इस विनम्रता पर प्रणाम करता हूं कि बाहर से आई हुई बेटी को beawar की धरती से नाच दिया। beawar के लोग हैं ही बड़े अद्भुत, यहाँ पर उत्सव किया जाता है। आज से नहीं बरसों से देख रहा हूँ, शायद 20-25 साल हो गए होंगे जब आप श्रीलंका गए थे मोरारी बापू की कथा से, जब पहली, शायद पहली विदेश यात्रा थी, और जब आप वापस यहाँ आए थे तो पूरे beawar शहर ने आपका स्वागत किया था। बड़े-बड़े क्लब वाले सारे, उस समय लायंस क्लब वाले, वो एक तो चेयरमैन साहब थे राठी जी शायद, काफी बहुत लोग थे। जब यहाँ पर छोटी सी छोटी घटनाओं को उत्सव करके बनाया जाता है, मैं इस ब्यावर शहर में आता हूं तो लगता है कि मैं कवि सम्मेलन का एक तीर्थ करने यहां पर आया हुआ हूं। प्रेम प्यार की अद्भुत कविताएं सुनाई, राधे की बात की, कृष्ण की बात की, प्यार की बात की, संस्कार की। अरे हम कोई क्या प्यार श्रृंगार की बात सुनाएंगे सर। वृंदावनम सखी भुवो वितनोत कीर्तिम यद देवकी सुतपदाम्बुज लब्ध लक्ष्मी गोविंद वेणु मन मत्त मयूर नृत्यम प्रेक्षादृशान्व परितान्य समस्त सत्वम। घबराओ मत, अर्थ भी सुनाऊंगा, रोमांचित हो जाओगे आप। प्रेम को, अरे ये जो फिल्मों में नायक नायिकाओं को लिपटते चिपटते हुए देखते हैं ना, जिसको छोरे मोहब्बत समझते हैं, अरे वो मोहब्बत नहीं है। ये जो हमारे प्रेम के बड़े जो अवतार है प्रभु श्री कृष्ण और रा-, राधिका, उनको समझो तो पता चलेगा कि प्रेम तो यही है। वासना शरीरों का मिलना प्रेम नहीं है। अरे बांसुरी बजाता है कन्हैया तो गोपिकाएं आपस में बातें करती हैं, अरे देखो तो ये कन्हैया जब वृंदावन में बांसुरी बजाता है जड़ चेतन हो जाता है, नदियों के पानी में खुशबू आने लगती है, पुष्प जो ये जो जितने भी पक्षी वो गीत गाने लगते हैं। इतने में किसी व्याख्याकार ने इसको आगे बढ़ाया कि बांसुरी बजाते हुए कन्हैया थे तो सामने से एक मोर आया नाचता हुआ, आते ही कन्हैया से कहा चलो हमारे साथ। अब बांसुरी बजाता हुआ मोर आगे आगे, बांसुरी नाचता हुआ मोर आगे आगे, बांसुरी बजाते हुए कन्हैया पीछे पीछे ले आया है गांव में। गांव का नाम बरसाना, सामने वृषभानु सुता का घर। मोर ने कहा ठहरो अभी एक सुंदर सा परिचय कराते हैं। राधिका जी गई हैं जमुना जी जल भरने, जल भर करके लाई है, परिचय करा रहा है, ये है वृषभानु सुता राधिका। पहली बार देखा कन्हैया ने राधा को, जब देखी वृषभानुजा ये बीच उठी हुक, अरे बंशी रह गई हाथ में फिर न लागी फूंक। ये कन्हैया की दशा प्रेम में। अब वो राधिका जिसने नंद के नटखट छोरे के बारे में हजारों बार सुना, वो आज सामने पहली बार उसको देखा तो लजाई शर्माई, किया घूंघट, माथे पर थी मटकी, मटकी बरड़ा दे जमुना तटकी, बिखरी जुल्फें गल पर लटकी, मटकी मैती रटना नटकी, आन मिले तो परी अटकी, अटकी न रही गति घूंघट की, फिर दाद सिर से दार दी मटकी तो कटकी कटकी हो गई मटकी, कटकी कटकी हो गई मटकी, कटकी कटकी हो गई मटकी, मटकी टूट गई। वो लजाई शर्माई दौड़ी घर में घुसी। अब पीछे रह गए कन्हैया और मोर। कन्हैया ने देखा मोर को, वो भी तिरछे नेत्रों से देख रहा था। बोला कैसी रही मुलाकात? कन्हैया ने कहा thank you, आज से इस प्रसंग की याद में हम तुम्हारा पंख अपने माथे पर धारण करेंगे।
प्रेम की पराकाष्ठा को कोई क्या रेखांकित करेगा? प्रेम तो वो तत्व है जो परमात्मा को प्रकट कर देता है। हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रकट होय में जाना। उस धरती पर आप प्रेम सुन रहे हो जहां पर प्रेम रचा बसा है, जहां अगर आपको इस देश में प्रसिद्ध कवयित्रियों में से एक आदरणीय दीपा जी को सुनकर अच्छा लगा हो तो एक बार जोरदार तालियां इस बेटी के लिए बजा दी जाए। अब इससे ज्यादा चमचागिरी मेरे से नहीं होगी। अब मैं जिसे बुलाना चाहता हूं, बहुत देर हुई, हास परिहास भी बहुत हुआ, फिल्मी पेरोडियां भी हुई, गीत भी सुनाए गए, प्यार भी सुनाया गया। आइए, हमें एक प्रेम और होता है, वो होता है देश प्रेम। जब देश प्रेम जागता है ना तो उस पे सारे प्रेम न्योछावर हो जाया करते हैं। तो आज हमारे बीच एक ऐसे कवि मौजूद हैं जिन्हें योगेंद्र शर्मा के नाम से पूरा हिंदी जगत जानता है। देश की तीनों सेनाओं में सर्वाधिक बार बुलाकर किसी कवि को सुना गया है तो एकमात्र नाम है जो राजस्थान से चलता है और जिन्हें योगेंद्र शर्मा जी के नाम से जानते हैं। मैं योगेंद्र शर्मा जी को इस मुकाम पर इसलिए बुलाना चाहता हूं इन पंक्तियों के साथ कि तू जिसमें है चिर प्रसन्न, मेरी प्रसन्नता उसमें है। भारत के लिए गाने वाला आदमी भारत से क्या कहता है? तू जिसमें है चिर प्रसन्न, मेरी प्रसन्नता उसमें है, ए मेरे प्यारे देश बता तेरी प्रसन्नता किसमें है। तो जोरदार ताली से बुलाएं, आ रहे हैं श्री योगेंद्र शर्मा। और आदरणीय कपिल जी, मनोज जी, अगर मेरी बात आप तक पहुंच रही हो तो जग की सब संपत्ति मिले, सब साधन मिल जाए, तुलसी वहां न जाइए जहां फूल कप मिले न चाहे। नहीं, अभी तो आने में टाइम लगेगा, जब तक तो आप जम जाओगे।
जब वतन की अस्मिता ही डोलती हो लक्ष्य खोकर, शब्द शर से लक्ष्य का संधान कविता है सुनो, और क्षीर सागर के मथन से गरल का प्राकट्य हो, तब सृष्टि के कल्याण हित विषपान कविता है सुनो। मांस नोचे धर्म का ही जब अधर्मी गिद्ध बनकर, धर्म रक्षा के स्वरों का गान कविता है सुनो।
आहा।
और सागरों के शांत जल में ज्वार का उन्माद भरकर, शब्द शक्ति जागरण अभियान कविता है सुनो। इस अभिनव अभियान में मैं सनातन धर्म का प्रहरी योगेंद्र अक्षर का अभीष्ट अनुष्ठान करता हूं।
धर्मनिरपेक्ष नहीं, धर्म अनुरक्त होकर समस्त धर्म मजहब का अभिन्न मान सम्मान करता हूं। राष्ट्र की चरण वंदना में अभिव्यक्ति के पुरस्तात शब्द बुद्धि की अधिष्ठात्री का ध्यान करता हूं और अत्यंत अनुद्दत भाव से नत शीश होकर विद्वत मंच सहित ब्यावर की पावन वसुंधरा पर विराजमान तमाम देशभक्तों के चरणों में हल्दी घाटी का प्रणाम निवेदित करता हूं।
वाह, जिंदाबाद।
मेरी कविता शब्दों का सोलह श्रृंगार नहीं है और मेरी कविता छंदों की मीठी रसधार नहीं है।
हाँ हाँ।
मेरी कविता प्यासे भंवरों की गुंजार नहीं है और मेरी कविता सावन की मदहोश बहार नहीं है। मेरी कविता हंसी ठिठोली का व्यापार नहीं है, काव्य मंच की मर्यादा का कारोबार नहीं है। मेरी कविता सामंतों का वंदनहार नहीं है और हंस वेश में जिस्म फरोशी का दरबार नहीं है। मेरी कविता ओज भरी भाषा के द्वार खड़ी है, भूषण दिनकर की ड्योढ़ी पर पहरेदार खड़ी है। मेरी कविता समझौतों की शर्तों से इनकार करेगी, अवरोधों की चट्टानों से टकरा कर टंकार करेगी। मेरी कविता खुददारी से युद्धों को स्वीकार करेगी, कुरुक्षेत्र में कौरव दल के कुल का कुल संहार करेगी। मेरी कविता भ्रष्ट व्यवस्था का प्रतिकार करेगी और मेरी कविता भारत मां की जय जयकार करेगी।
भाई वाह, क्या श्रोता है यार, कमाल के श्रोता हैं भाई। जय जय भारत माँ की जय।
मुझे दो तीन साल हो गए इन पंक्तियों का पाठ करते हुए। दो तीन साल में कोई ऐसा मंच नहीं आया जिस मंच पर मुझे इन पंक्तियों के ऊपर इतना आशीर्वाद प्राप्त हुआ हो जैसा ब्यावर की धरती ने मुझे प्रदान किया। मैं प्रणाम करता हूं।
जिंदाबाद।
मेरी कविता वीर शहीदों का बलिदान कहेगी, भारत माता के अंतस का स्वाभिमान कहेगी, विश्व गुरु के सिंहासन का गौरव गान कहेगी और वंदे मातरम के अर्थों में अभ्युत्थान कहेगी। मेरी कविता भोले शंकर का विषपान कहेगी। पीछे तक के लोगों को प्रणाम करता हूं। मेरी कविता भोले शंकर का विषपान कहेगी, सागर तट पर कुपित राम का शर संधान कहेगी, कुरुक्षेत्र के मध्य पार्थ से गीता ज्ञान कहेगी, शब्द शब्द में मेरी कविता हिंदुस्तान कहेगी, शब्द शब्द में।
वाह वाह वाह, बहुत अच्छे।
इतना बढ़िया आप सुन रहे हैं, नमन है आपको, प्रणाम है आपको।
चार पंक्तियां आपके इस जोश से उत्साहित होकर सुनाना चाहता हूं। आज भी मैंने एक न्यूज पढ़ी पंजाब केसरी में। पंजाब केसरी लिखता है कि एलओसी के उस पार जो पीओके की सीमा है, डेढ़ सौ उग्रवादी, विदेशी उग्रवादी, आतंकवादी एलओसी के उस पार भारत में घुसने की तैयारी करके बैठे हैं। मेरे देश ने उरी का हमला झेला, लेकिन ये एक उंगली जब सामने करता हूं तो ये तीन उंगलियां मेरी तरफ इशारा करती है। मैं सीधे सीधे पंक्तियां पढ़ता हूं भाई साहब। अगर सियासी रंग न होता संविधान की वर्दी पर, अगर सियासी रंग न होता संविधान की वर्दी पर, तो आतंकी घटनाओं को कोई नादान नहीं करता। और सही वक्त पर सरेआम अफजल को फांसी दी होती तो मुंबई में घनघोर धमाके वो शैतान नहीं करता। रोको तालियां यहां पर, चार पंक्तियां पूरी करता हूं। अगर सियासी रंग न होता संविधान की वर्दी पर तो आतंकी घटनाओं को कोई नादान नहीं करता। सही वक्त पर सरेआम अफजल को फांसी दी होती तो मुंबई में घनघोर धमाके वो शैतान नहीं करता। एक शीश के बदले में, एक शीश के बदले में यदि दस हमने काटे होते तो रणवीरों का वतन व्यर्थ में फिर बलिदान नहीं करता। और दो चार दरिंदों की फांसी यदि लाल किले पर हो जाती तो भारत में घुसने की हिम्मत वो पाकिस्तान नहीं करता।
अरे वाह वाह, जिंदाबाद, क्या तेवर है कवि का, वाह
यार कुछ हाथ खामोश रहे। मुझे ब्यावर में तो मुझे कम से कम ये विश्वास था, ब्यावर में नगर परिषद का पहला कवि सम्मेलन हो सकता है, लेकिन इस धरती ने अच्छे अच्छे साहित्यकारों को अपनी छाती पर खेलने का मौका दिया है। इस माँ ने, धरती माँ ने अच्छे अच्छे साहित्यकारों को अपना स्तनपान करा के पूरे देश में विख्यात कर दिया। मैं उस धरती पर खड़ा हूं, कुछ हाथ खामोश रहे। अरे जब असंभव से असंभव काम हो सकते हैं तो क्या वो एलओसी के पार की धरती जिसे पीओके कहा जाता वापस मेरी भारत माता में शामिल नहीं हो सकती क्या?
वाह वाह।
मुझे अच्छा लगा आपकी इस भावना से, लेकिन जो हाथ खामोश रहे, नीचे टिके हुए हैं, थोड़ा उनको मैं चेतावनी देना चाहता हूं कि थोड़ा जाग जाइए। चार पंक्तियां इसलिए सुनाना चाहता हूं, असंभव से असंभव काम इस देश में घटित हो गए। किसी ने सोचा था क्या राम का मंदिर बन जाएगा?
ईमानदारी से बताना मुझे, किसी ने सोचा था क्या धारा 370 खत्म हो जाएगी? यार चार पंक्तियां सुन लीजिए, मैं गद्य करूंगा, अच्छा नहीं लगेगा, सुनिएगा।
हम्म, जिंदाबाद।
कलुष कृत्य के विषत वृक्ष को त्वरित उखाड़ दिया हमने। भाई साहब, भाई साहब,
हम्म, क्या बुनावट है पंक्ति का।
आपने उनको प्रणाम किया, मैं आपको प्रणाम करता हूं। थोड़ा सा देशभक्ति की बातों में आप जैसे योद्धा जब आपस की इधर उधर की बातों में उलझ जाएंगे तो इस देश को फिर 80-80 साल के प्रधानमंत्री भुगतने पड़ जाएंगे। इसलिए निवेदन कर रहा हूं, सुनिएगा। चार पंक्तियां कहता हूं, इन चार पंक्तियों में आपका जोश देखना चाहता हूं। इधर भी जो लोग चेयरमैन तो बैठे हैं नीचे और चेयरमैन बनकर बैठे हैं आप लोग, आपको भी निवेदन करता हूं, अच्छा सुन रहे हैं आप, प्रणाम आपको। चार पंक्तियां कहता हूं यार, सुनिए। कलुष कृत्य के विषित वृक्ष को त्वरित उखाड़ दिया हमने। चार भी क्या औकात, मैं तो साढ़े तीन पंक्तियां बोलता हूं।
हम्म,
अगर मेरी साढ़े तीन पंक्तियों में ताकत है तो ये भगवती आधी पंक्ति यहां से पूरा करवाएगी। साढ़े तीन पंक्तियों का पाठ करता हूं, सुनिएगा।
जिंदाबाद।
कलुष कृत्य के विषित वृक्ष को त्वरित उखाड़ दिया हमने, सात दशक से जमी गर्द को पल में झाड़ दिया हमने।
हम्म,
कलुष कृत्य के विषित वृक्ष को त्वरित उखाड़ दिया हमने, सात दशक से जमी गर्द को पल में झाड़ दिया हमने। अरे वक्ष वक्ष में अमर तिरंगा झंडा गाड़ दिया हमने। गांव गली तक, गांव गली तक अमर तिरंगा झंडा गाड़ दिया हमने। और दफा 370 वाला पन्ना।
वाह वाह वाह, जय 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 जय।
इस चेतना को प्रणाम करता हूं सर विनम्रता पूर्वक। मैं सच कहता हूं, ऐसे लोग होते हैं तो मुझे कविता पाठ करने में उत्साह रहता है। निवेदन करता हूं, क्या हो रहा है यहां पर?
हम्म,
शब्द स्तवन का हवन यहां, छल छंदों का बाजार नहीं। बिन श्रद्धा के यहां किसी को पूजा का अधिकार नहीं।
हम्म,
प्राण प्रतिष्ठा करता हूं मैं, शब्दों का व्यापार नहीं। मुझे नहीं सुन पाते जिनको भारत मां से प्यार नहीं। मेरी कविता बाजारों की ड्योढ़ी पर लाचार नहीं, खुददारी तजकर दुनिया की दौलत भी स्वीकार नहीं।
क्या बात है,
मैं कविता को नहीं सजाता कागज के गुलदस्तों पर, प्राण निछावर करता हूं मैं ऐसे वतन परस्तों पर जो श्रद्धा से कविता मां के मंचन का आह्वान करें, आराधन के दीप जलाकर राष्ट्रदेव का ध्यान करें।
वाह
कविता मां के प्रज्ञ पुजारी, कविता के यजमान वही, जिस धड़कन में बसे तिरंगा मेरा हिंदुस्तान वही।
वाह वाह।
काव्य यज्ञ की वेदी पर जो समिधा सुमन चढ़ाते हैं, भारत मां के जयकारों से धरा व्योम गुंजाते हैं। बलिदानों के करुण कृत्य पर जो दृगधार बहाते हैं, वे कविता के विद्वत श्रोता वंदनीय हो जाते हैं।
वाह।
ऐसे श्रोता वृंद श्रेष्ठ पर मुझे चक्रवर्ती कविता पाठ करना पड़ रहा, इधर भी घूमना पड़ रहा, बड़े लोग बैठे हैं, मैं जानता हूं, इधर भी घूमना पड़ रहा। बलिदानों के करुण कथ्य पर जो दृगधार बहाते हैं, वे कविता के विद्वत श्रोता वंदनीय हो जाते हैं। ऐसे श्रोता वृंद श्रेष्ठ पर वाणी पुष्प चढ़ाता हूं, मतिर्जन्य चातुर्य नहीं पर ज्योतिर्दीप जलाता हूं। ताना बाना तुकबंदी कर अभिमानित हो जाता हूं, निज कौशल से कविता के दो शब्द नहीं लिख पाता हूं।
वाह।
यगण मगण मात्रादि सूत्र में वर्ण चरण का ज्ञान नहीं। हिंदी के लोग कहाँ बैठे हैं, विद्वान लोग कहाँ बैठे हैं। यगण मगण मात्रादि सूत्र में वर्ण चरण का ज्ञान नहीं। यतिलय गतिरस छंद गुणों का मुझे तनिक भी भान नहीं। बिना व्याकरण संधारण के वाणी को भज लेता हूं, उसकी करुण कृपा को ही अपना सृजन समझ लेता हूं।
हाँ। वाह वाह।
उसी सृजन को, उसी सृजन को, उसी सृजन को मैं श्रद्धा से मंच मंच पर गाता हूं। मंत्र मुग्ध हो जाता हूं तो अपना शीश झुकाता हूं। चंदन वंदन जो कविता के अभिनंदन में पाता हूं, सच कहता हूं विनय भाव से मां के चरण चढ़ाता हूं। उसकी शक्ति मिले जिह्वा को, यार ये दो पंक्तियां सुनना, उसकी शक्ति मिले जिह्वा को तब जिह्वा तुतलाती है, वरना क्या औकात हमारी पलक नहीं उठ पाती है। कभी हो जाऊं कविता कर दूं, इन बातों का अर्थ नहीं। कभी हो जाऊं कविता कर दूं, इन बातों का अर्थ नहीं। एक शब्द उच्चारित कर दूं, मेरा तो सामर्थ्य नहीं।
वाह, क्या विनयशीलता है।
चेयरमैन साहब, आप मुझे सामर्थ्य दीजिए, ज्योतिर्मय स्तुतिगान करूं, वाणी मां को कंठ धार कर वाणी का संधान करूं, धार धार काव्याभिषेक कर चरणामृत का पान करूं, मुझको आशीर्वाद दीजिए कविता का आह्वान करूं, मुझको आशीर्वाद दीजिए कविता का आह्वान करूं।
हाँ। वाह वाह, क्या विनयशीलता है। वाह वाह।
कविता मैं पढ़ूंगा, लेकिन एक मेरा मन जिसके लिए विह्वल रहता है, मैंने कई पत्र लिखे इस देश की सरकार को। इक्यासी हजार वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र पाकिस्तान के कब्जे में है और अध्यक्ष महोदय तियालीस हजार वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र चीन के कब्जे में है। चौवन प्रतिशत कश्मीर पर विदेशियों का अधिकार है। हम तो केवल छियालीस प्रतिशत कश्मीर को छाती ठोक ठोक कर अपना बताते हैं।
आज जितने भी उग्रवादी हमले, आतंकवादी हमले होते हैं, वो हमारी ही धरती है। बुद्धि भैया, पीओ के धरती उनकी नहीं है, हमारी धरती है, जहां ये शिविर लगाए जाते हैं आतंकवाद को प्रशिक्षण देने के। मैं इसलिए निवेदन कर रहा हूं कि ये मेरी पीड़ा है, उस धरती को हिंदुस्तान की हो जाना चाहिए था, क्योंकि दो बार दोनों बड़े सदनों में ये प्रस्ताव किया गया कि हम हमारी धरती वापस लेकर रहेंगे। दोनों बार दोनों सदनों में सर्वसम्मत प्रस्ताव हैं, किसी ने भी विरोध में मत नहीं डाला है।
लिखित प्रस्ताव।
तब मैं निवेदन करता हूं, यार ये अवाम की जागृति हो जाए तो हिंदुस्तान का मस्तक पूरा हो जाए। बस मेरी तो ये लालसा है।
जिंदाबाद। अच्छी कविता है।
तो मैं कविता पढ़ने से पहले मेरी एक साधना है जिसको पूरा करना चाहता हूं। मेरा संकल्प है कि मैं जिस मंच पर जाऊंगा इस कविता का पाठ अवश्य करूंगा। मैं कविता का शुभारंभ करता हूं, दो ही पंक्तियां पढ़ूंगा। मुझे समझ में आया कि आप लोग सुन रहे हैं तो ठीक, नहीं तो मैं दायां बायां करके वहां जाकर बैठूंगा। सुनिएगा, पहली दो पंक्तियां पढ़ता हूं, दो ही पंक्तियों में मैं मेरी परीक्षा लेना चाहता हूं, सुनिएगा।
जिंदाबाद। हम्म
हार नहीं मानी थी हमने युग के चांद सितारों से।
हम्म
बड़े लोगों की उपस्थिति है तब पढ़ रहा हूं। मुझे पता है कि आप लोगों के पास अगर मेरी प्रार्थना पत्र, मेरी अर्जी पहुंची तो दिल्ली तक जरूर जाएगी। सुनिएगा, हार नहीं मानी थी हमने युग के चांद सितारों से। इधर के भी लोग, हार नहीं मानी थी हमने युग के चांद सितारों से, लेकिन अक्सर हार गए हम घर के ही गद्दारों से। बहुत बहुत आभार आपका, बहुत आभार, बहुत आभार।
वाह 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 वाह।
सुनाता हूं, सुनिएगा, आभार आपका। हार नहीं मानी थी हमने युग के चांद सितारों से, लेकिन अक्सर हार गए हम घर के ही गद्दारों से। कुछ लोग आपके पीछे बैठे हैं, उनके समझ में नहीं आया कि ये दूसरी पंक्ति मैंने क्या कह दी। मैं एक चित्र बनाता हूं, छोटा सा समझा देता हूं। कटते हुए वृक्ष से कुल्हाड़ी ने कहा, वृक्ष तुम्हारी तो नियति ही कटना है, मैं जब तुम्हें काट रही हूं तो इतना दर्द क्यों हो रहा है? वृक्ष ने जवाब दिया, कुल्हाड़ी मेरे ही वंश का अंश जब मेरे विध्वंस का कारण बन गया हो और ये दंश मुझे झेलना पड़ रहा हो तो दर्द होना स्वाभाविक है। ये जो हत्ता तुम्हारा साथ दे रहा कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी अगर ये तुम्हारा साथ नहीं देता, ये मेरे कुल की औलाद है, अगर ये तुम्हारा साथ नहीं देता तो तुम मुझे काट नहीं पाती। हार नहीं मानी थी हमने युग के चांद सितारों से, लेकिन अक्सर हार, चेतना देना मुझे, हार नहीं मानी थी हमने युग के चाँद सितारों से, लेकिन अक्सर हार गए हम घर के ही गद्दारों से। इसीलिए दो मुल्क हमारी धरा दबाए बैठे हैं, सैनिक योद्धा निज पौरुष की त्वरा दबाए बैठे हैं। भाल भारती माँ का है ये, बस केवल कश्मीर नहीं, स्वाभिमान की स्वर्ग धरा है, असुरों की जागीर नहीं। जहाँ मुखर्जी का बलिदानी घोष गूंजता नारों में, ब्रिगेडियर उस्मान दफन है घाटी के गलियारों में। जिस धरती पर लोह पुरुष की गौरव गाथा अंकित है और खंड खंड भूखंड जोड़कर भारत माता अंकित है।
बहुत आभार।
खंड खंड भूखंड जोड़कर भारत माता अंकित है। हौसला देना, पाक चीन के व्यतिक्रम वाला, पाक चीन के कब्जे वाला वो कश्मीर हमारा है और भारत मां का मस्तक हमको प्राणों से भी प्यारा है।
वाह वाह।
उजियारे की उत्कंठा थी, उजियारे की उत्कंठा थी हर दीपक हर बाती में। कितने घाव किए हमने ही भारत मां की छाती में। क्यों आखिर नेतृत्व देश का समझौतों में हार गया।
हाँ।
कितने गाफिल निकले हम, वो घर में घुसकर मार गया। कायरता की कालिख पोती वीरों के बलिदानों पर।
हाँ हाँ।
मेरे वर्दी के दोस्त यहां पर बैठे हुए हैं। इस देश में जब संसद पर हमला हुआ तो मेरे पुलिस की वर्दी के नौजवानों ने अपनी जान पर खेलकर मेरी संसद नहीं, मेरी भारत माता की अस्मिता की रक्षा के लिए अपने प्राण न्योछावर कर दिए। मैं ऐसे पुलिस के जवानों को प्रणाम करता हूं, जहां जहां भी आप तैनात हैं, आप ड्यूटी कर रहे हैं। मेरा मन कर रहा है कि चार पंक्तियां आपको भी सुपुर्द करूं। एसपी साहब भी इस कार्यक्रम की शुरुआत में यहां पधारे। ये जितने वर्दी के लोग हैं, चार पंक्तियां मैं केवल इनको समर्पित करता हूं। इस कविता के मध्य में सुनिएगा। कर्तव्यनिष्ठ धागों से बनती है वर्दी, कर्तव्यनिष्ठ धागों से बनती है वर्दी। मैं उस भीलवाड़ा जिले से आता हूं जहां से तस्करी के लोग जब अपना उपक्रम करते हैं तो मेरे पुलिस के जवान जान पर खेलकर उन तस्करों को सजा दिना, दिलाने के लिए मर जाते हैं। चार शहीद मेरे भीलवाड़ा के पुलिस के जवान हैं। तब निवेदन कर रहा हूं, कर्तव्यनिष्ठ धागों से बनती है वर्दी, राष्ट्रगीत की रागों से बनती है वर्दी। वर्दी कोई साधारण गणवेश नहीं है, वर्दी वर्दी कोई साधारण गणवेश नहीं है। अरे जलते हुए चिरागों से बनती है वर्दी।
वाह वाह।
तब निवेदन करता हूं, कायरता की कालिख पोती वीरों के बलिदानों पर, कितने शूल सजाए हमने फूलों के गुलदानों पर। अरे कुल्हाड़ी मारी हमने खुद अपने ही पांवों पर, लाल बहादुर खोया हमने ताशकंद के भावों पर। जिस डाली पर बैठे थे हम, जिस डाली पर बैठे थे हम, उसको खुद ही काट लिया और नेहरू जिन्ना बनकर हमने भारत मां को बांट लिया। यार मुझे हौसला दोगे तो कविता पूरी करूंगा, सुनिएगा। नेहरू जिन्ना बनकर हमने भारत मां को बांट लिया। आजादी की तस्वीरों में लाल लहू की धारा है, भारत मां का मस्तक हमको प्राणों से भी प्यारा है। दूसरी पंक्तियां आप शांति से सुनो भी, हाथ पीछे टिकाए रखो या आगे जोड़कर रखो, लेकिन जब मैं ये पंक्ति का पाठ करूं, भारत मां का मस्तक हमको प्राणों से भी प्यारा है, तब मुझे 140 करोड़ लोगों की तालियों की आवाज केवल beawar से निकल कर आनी चाहिए, तब निवेदन करता हूं। और यहां तो ये वो धरती है जहां नमस्ते सदा वत्सले के लोग भी यहां पर विराजमान होंगे। मैं पंक्तियां पढ़ता हूं। हम प्रताप का स्वाभिमान वो हल्दी घाटी भूल गए, पूज्य पद्मिनी के जौहर की वो परिपाटी भूल गए। भूल गए हम कृष्णचंद्र ने वैशी कंस मिटा डाला, रामचंद्र ने रक्षकुलों का पूरा वंश मिटा डाला। पांच गांव की खातिर हमने महाभारत कर डाला था, कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल को शोणित से भर डाला था और छक्के छूट गए अकबर के राणा के हुंकारों से, अंग्रेजों को धूल चटा दी झांसी की तलवारों से, जलियांवाला बाग सरीखे बलिदानों को भूल गए। और याद करो, याद करो, हम हंसते हंसते फांसी पर भी झूल गए। तुंग हिमालय की गोदी ने अपना लहू पुकारा है, भारत मां का मस्तक हमको प्राणों से भी प्यारा है। कभी गुलामी की जंजीरें, कभी घात प्रतिघात से है। यार ये लोग जो बहुत दूर बैठे हैं ना, मैं सच कह रहा हूं, मैं आपको सैल्यूट करता हूं। beawar में कवि सम्मेलन की परंपरा को अगर आसमान पे पहुंचाने का काम किया है तो वार्ड नंबर 18 ने किया है। मैं सच कह रहा हूं आप। और मैं तो बुद्धि भैया ये कहता हूं, जहां कहीं कवि सम्मेलन हो तो यहां के इन श्रोताओं को बुला लिया करो,
बहुत अच्छे
बहुत अच्छे श्रोता। निवेदन करता हूं, कभी गुलामी की जंजीरें, कभी घात प्रतिघात सहे, एक सदी के कालखंड में बेशक झंझावात सहे, अवरोधों ने रुद्ध किया पर कदम हार कर रुके नहीं, इंच इंच कट गए युद्ध में, शीश हमारे झुके नहीं।
वाह। हाँ।
कुछ लोगों को पता ही नहीं है, उनकी गलती नहीं है, उनके हाथ नहीं उठे। दो सैनिकों के मस्तक काट लिए गए थे। और भाई साहब आप बड़े लोग हैं, लेकिन बड़े होने का ये मतलब तो नहीं कि अच्छी बात में भी आशीर्वाद नहीं दो तालियां बजाकर।
ये बड़े वाले हैं।
हाँ यार, नहीं मेरा काम वो नहीं है ना। मैं निवेदन कर रहा हूं जो सुनो आप। इन लोगों को, कई लोगों को पता नहीं है, उनके हाथ नहीं उठे, दो सैनिकों के मस्तक काटे गए। सुनहरा राजस्थान के हमारे भाई पत्रकार साहब बैठे हुए हैं, निवेदन कर रहा हूं।
हम्म।
हेमराज का मस्तक लौटकर हिंदुस्तान नहीं आया। तत्कालीन सरकारों ने कुछ नहीं किया, तो वो मां अन्न जल का त्याग करके पांच दिन तक अनशन करती रही। साहब, एक पत्रकार ने जाकर पूछा उस मां से, मां जब तुमने अपने बेटे को देश की सेना में भर्ती करा दिया, फिर क्या जरूरत है उस बेटे का मस्तक पाने के लिए अनशन करती हो? मां ने जवाब दिया, बेटा मैं जानती हूं कि जिस दिन मैंने बेटे को सेना में भर्ती कराया था, मैंने उसके प्राण देश पर न्योछावर कर दिए, लेकिन आखिर तो उसकी मां हूं। नौ महीने तक इस कोख में मैंने उस बेटे का पालन पोषण किया है। क्या उसके बलिदान के बाद एक मां को उसका माथा चूमने का अधिकार नहीं मिलेगा?
जिंदाबाद। मार्मिक, कारुणिक।
पत्रकार जिद्दी था। पत्रकार ने कहा, मां मस्तक मिल भी गया तो क्या कर लोगी? मां ने कहा, बेटा उसका मस्तक मैं मेरे लिए नहीं चाहती थी। अरे मैं तो ये देखना, सर बहुत अच्छा माइक है, उसका मस्तक मैं मेरे लिए नहीं चाहती थी, मैं तो ये देखना चाहती थी कि देश के दुश्मन जब सामने खड़े थे तो उसकी भ्रुकुटी का तनाव कैसा था, देश के दुश्मन जब सामने खड़े थे तो उसके जबड़ों की कसावट कैसी थी, देश के दुश्मन जब सामने खड़े थे तो उसकी आंखों में उतरे हुए खून की लालिमा कैसी थी, और देश के दुश्मन जब सामने खड़े थे तो उसके माथे पर स्वाभिमान की रेखाएं कैसी चमक रही थी। अपने नन्हे, अपने नन्हे छह वर्ष के पोते को बताना चाहती थी कि देश के दुश्मन जब सामने खड़े हों तो देशभक्तों के चेहरे की भावभंगिमा कैसी होनी चाहिए।
क्या कह दिया, वाह वाह।
तब बोल रहा हूं साहब, सुनिएगा। हमने पर्वत चीर दिए थे नाखूनों की धारों से, हमने पर्वत चीर दिए थे नाखूनों की धारों से, नील गगन गुंजाया हमने भारत के जयकारों से।
वाह।
कदम कदम पर भारत मां की गर्वित अमर कहानी है, मत भूलो प्रणवीर प्रतिज्ञा जो संसद में ठानी है।
हाँ।
सूर्य वंश की तरुणाई में, सूर्य वंश की तरुणाई में जागी जबर जवानी है। अरे समझौतों में हार गए, वो धरती वापस लानी है।
क्या संकल्प है, वाह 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 वाह।
अब दो पंक्तियों पर हौसला चाहता हूं आपसे। कश्मीर के जर्रे जर्रे पर अधिकार, मैं उस बात, उस इक्यासी हजार वर्ग किलोमीटर की बात कर रहा हूं। कश्मीर के जर्रे जर्रे पर अधिकार हमारा है और भारत मां का मस्तक हमको प्राणों से भी प्यारा है।
जय जय।
यार मैं ये अगला खंड तभी सुनाता हूं जब सामने सिर्फ देशभक्त श्रोता बैठे हों। अगला खंड तभी सुनाता हूं, वरना मुझे अधिकांश जगह ऐसे लोग मिलते नहीं हैं जैसे beawar में बैठे हैं। मैं सैल्यूट करता हूं नगर परिषद beawar को, जिसने आज पहले कवि सम्मेलन की नींव का पत्थर रखा और उसमें योगेंद्र शर्मा जैसे तुतलाते कलमकार को बुलाकर यहां मंच पर खड़ा कर दिया। मैं भाई बुद्धि भैया का भी आभारी हूं कि इन्होंने मुझे ये अवसर दिया, वरना मैं अक्सर मंचों पे जाता हूं, मुझे कैसे लोग मिलते हैं जिनका पौरुष मर जाता है वे जीते जी मर जाते हैं, और जिनके बाजू नहीं फड़कते वही नपुंसक कहलाते हैं।
क्या बात है, वाह, हम्म, वाह
पूरी बात सुनो यार, जिनका पौरुष मर जाता है वे जीते जी मर जाते, जिनके बाजू नहीं फड़कते वही नपुंसक कहलाते।
वाह,
नहीं धड़कता देश दिलों में, नहीं धड़कता देश दिलों में वो बर्बाद जवानी है, और नहीं उबलता रक्त रगों में, रक्त नहीं वो पानी है।
अद्भुत कर दिया कवि।
संघर्षों के विवस्वान, बहुत आभारी हूं मैं आपका। संघर्षों के विवस्वान, यार कविता संकेत में बात करती है, उसी को कविता कहते हैं जो बहुत सारी बातों को कम शब्दों में कह दे और संकेत में समझा दे। बुद्धिजीवी श्रोता, देशभक्त श्रोताओं तक बात पहुंचनी चाहिए। मैं वही उपक्रम करने जा रहा हूं, सुनिएगा। संघर्षों के विवस्वान, तुम अंधकार से युद्ध करो, देश विरोधी दुराचरण को पौरुष बल से रुद्ध करो।
आ, वाह वाह,
वक्त पड़े तो अरिशोणित से श्वेत दरा को लाल करो और प्राण प्रतिज्ञा प्रतिपालन से जग में ऊंचा भाल करो।
वाह,
एक कक्षा में बुद्धि भैया, एक अध्यापक ने पूछा बच्चों से, बेटा तिरंगे में कितने रंग होते हैं?
जय जय,
एक बिटिया ने उठकर बताया, सर तीन रंग होते हैं। फिर पूछा तो एक बच्चे ने उठकर कहा, सर चार रंग होते हैं। बोलो चार कैसे होते हैं? तीन रंग तो तीनों हैं, एक रंग चक्र का नीला रंग है, चार रंग होते हैं।
वो अध्यापक उस लड़के का मुरीद हो गया। इतने में पीछे से एक लड़का बोलता है, सर पांच रंग होते हैं। अध्यापक ने कहा, पांच कैसे होते हैं? तो कि सर मुझे पता नहीं, जब मेरे पिता शहीद होकर आए थे तो उनके तिरंगा लिपटा हुआ था, उसमें चार रंग तो भैया ने बताए वही थे, एक लाल रंग और था जिसमें मेरे पिता का खून था।
आ, वाह, क्या कह दिया यार भाई साहब आपने, जोरदार तालियां भाई।
सुनिएगा, संघर्षों के विवस्वान, तुम अंधकार से युद्ध करो, देश विरोधी दुराचरण को पौरुष बल से रुद्ध करो, वक्त पड़े तो अरिशोणित से श्वेत धरा को लाल करो, प्राण प्रतिज्ञा प्रतिपालन से जग में ऊंचा भाल करो।
हाँ।
हिंसक दंभी दुष्ट दरिंदे, हौसला देना, हिंसक दंभी दुष्ट दरिंदे दुश्मन का मद चूर करो, या तो शीश कुचल डालो या झुकने पर मजबूर करो।
वाह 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 वाह, कमाल कर दिया भाई साहब, अद्भुत।
बहन आपको प्रणाम करता हूं, मैंने आपकी आवाज सुनी, मुझे बहुत अच्छा लगा।
क्या कविता
और मैं सरेआम कहता हूं, मंचों से कहता हूं, इस देश को आजादी केवल चरखा काटने से नहीं मिली, इस देश को आजादी भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव की शहादत से भी नहीं मिली। इस देश को आजादी मिली तो ऐसी माताओं की वजह से मिली जिन्होंने ऐसे पूत पैदा करके भारत मां की छाती पर न्योछावर कर दिए।
कमाल है भाई,
इतिहासों के दंश मिटाकर दाग ध्वंस के दूर करो।
वाह।
कभी आया तो कविता भी सुनाऊंगा, ये तो मेरे संकल्प की, मेरी प्रतिज्ञा का बखान था जो मैंने आपके समक्ष किया। सुनिएगा, मैं तो कविता शहीदों पर पढ़ता हूं, सूरवीरों पर पढ़ता हूं।
हाँ
मुझे इकहत्तर बार कश्मीर जाकर बॉर्डर पर, सीमा पर, तीनों सेनाओं में जाकर कविता सुनाने का सौभाग्य बुद्धे भैया ने आपको बताया कि प्राप्त हो चुका है।
जिंदाबाद,
मुझे यह भी सौभाग्य प्राप्त हो चुका है कि इसी दौरान हमारे देश पर आतंकवादी हमला हुआ और एक आतंकवादियों के प्रहार से घायल सैनिक, जब मेरा कार्यक्रम बेस हॉस्पिटल श्रीनगर में था, ओ पॉजिटिव रक्त नहीं मिल रहा था, तो मेरा मन हुआ, मैंने कहा ये सौभाग्य अगर अपने को प्राप्त हो जाए, मेरा भगवान ने ओ पॉजिटिव रक्त मेरे शरीर में बनाया।
वाह,
मैंने जाकर विनय की, प्रार्थना की, हाथ जोड़े, मैंने कहा इस सैनिक को जिसके लिए रक्त नहीं मिल रहा, मेरा ओ पॉजिटिव रक्त है, मैं मेवाड़ से आया हूं, मेरा रक्त इनको दे दीजिए। बहुत मिन्नत करने के बाद वहां एक कर्नल साहब थे जिन्होंने मेरी मिन्नत को स्वीकार कर लिया। मुझे मेरे जीवन का इक्यासीवां रक्तदान एक सैनिक के लिए करने का सौभाग्य भी प्राप्त है।
हाँ जिंदाबाद।
कमाल है।
तब निवेदन कर रहा हूं, मैं आचरण से कविता करता हूं, मुंह से कविता नहीं बोलता। मैं रोम रोम से और नाभि तंत्र से स्वर का उद्घोष करता हूं और आपसे ऐसी अपेक्षा करता हूं, कभी भारत मां की जय बोलने का मन हो या कभी भारत की जय घोष का कोई नारा लगवाए तो आपके दोनों हाथ नौ करोड़ नौ करोड़ कोशिकाओं की शक्ति आपकी मुट्ठी में सिमटनी चाहिए, दोनों हाथ आपके कंधों पर आ जाने चाहिए और जैसे आकाश में दो छेद करना चाहते हो वैसे जयकार का घोष करना सीख जाइए।
जिंदाबाद।
भारत माता का जयघोष ऐसे ही होता है और जब ऐसे जयघोष होगा तो एक हजार वर्ष बाद भी जब वैज्ञानिक पता लगाने की कोशिश करेंगे कि ये ध्वनि किसकी है जिसमें जयकार गूंज रही है, तो उनको पता लगेगा कि कालांतर में एक हजार वर्ष पहले beawar में एक कवि सम्मेलन नगर परिषद के द्वारा हुआ था। उस beawar के कवि सम्मेलन में देशभक्त श्रोताओं ने भारत मां की जयकार कर दी थी, वो अभी तक ब्रह्मांड में गुंजायमान हो रही है।
भाई कमाल कर दिया आपने,
मैं तब निवेदन कर रहा हूं यार, सुनिएगा।
अद्भुत।
इतिहासों के दंश मिटाकर दाग ध्वंस के दूर करो, कौरव दल की खुली चुनौती हिम्मत से मंजूर करो, कुरुक्षेत्र के कृष्ण पार्थ में पौरुष का संचार करो और चक्र सुदर्शन उठा कृष्ण, चक्र सुदर्शन उठा कृष्ण ने दुश्मन का संहार करो। अब मैं आपके समक्ष चार पंक्तियों का पाठ इस मनोयोग से करना चाहता हूं। अगर इस सदन में विराजमान, यार ये आने जाने का क्रम तो रोको यार। मुझे तो ये पता है कि beawar में कवि सम्मेलन को बहुत श्रद्धा से सुना जाता है और मैंने आज तक ऐसा नहीं देखा। चेयरमैन चाहते तो कुर्सी लगवाकर खुद भी बैठ सकते थे, मंच पर आकर भी बैठ सकते थे। कवियों के सामने जिस विनम्रता के साथ हमारे चेयरमैन साहब विराजमान हैं, मैं उनको बहुत जल्दी जो जन्मदिन आने वाला या आ चुका है उसकी बधाई भी देता हूं। याद नहीं आपको, समय देखना पड़ रहा है। हाँ, तब निवेदन कर रहा हूं, सुनो। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, प्रणाम है आपको। क्योंकि चार पंक्तियां मैं इस मनोयोग के साथ पढ़ना चाहता हूं। अगर एक भी माता बहन, एक भी मेरे भाई, एक भी देशभक्त श्रोता के हाथ खामोश रहे तो मैं प्रतिज्ञा लेता हूं कि आज beawar में पढ़ने के बाद इन पंक्तियों का पाठ देश के किसी मंच से नहीं करूंगा। छूट केवल उनको है जो देशद्रोह की भावना मन में रखते हैं, जो अफजल के मरने पर पटाखे छोड़ते हैं, वो मेरी पंक्तियों के बाद ताली नहीं बजाए, क्योंकि पावन मंत्रों का जाप गंदी जुबान से नहीं किया जाता। माफ कीजिएगा। सुन लीजिए, चार पंक्तियां कहता हूं, आगाह करता हूं, आह्वान करता हूं, सुनिएगा।
धीरज का अतिरेक किया। आगे से पीछे तक के लोग जो मोटरसाइकिल पर भी विराजमान हैं, डोली पर विराजमान, दीवार पर, इधर भी आगे पीछे जितने लोग भाई साहब इधर भी हैं, निवेदन करता हूं चाय रख दीजिएगा एक सेकंड के लिए। धीरज का अतिरेक किया, सुनिएगा, धीरज का अतिरेक किया तो भूल बड़ी कर जाओगे, भावी पीढ़ी प्रश्न करेगी क्या उत्तर दे पाओगे।
हाँ
भावी पीढ़ी प्रश्न करेगी क्या उत्तर दे पाओगे। विश्व गुरु का सपना भी साकार तभी कर पाओगे, विश्व गुरु का सपना भी साकार तभी कर पाओगे।
हाँ
अरे पीओके में अमर तिरंगा खुद जाकर फहराओगे, पीओके में अमर तिरंगा।
वाह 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 वाह, जिंदाबाद। क्या अद्भुत किया कवि सम्मेलन को भाई भाई पहला ही कवि सम्मेलन ऐतिहासिक हो गया।
मेरा विश्वास बढ़ा दिया सर आपने। मैं जानता था कि अभी कुछ बिगड़ा नहीं है, जब तक ब्यावर में देशभक्ति जिंदा है हिंदुस्तान का बाल भी बांका नहीं हो सकता, चाहे सारे देश एक हो जाएं, चाहे अट्ठावन देश एक हो जाएं तो भी कुछ नहीं बिगड़ सकता। तब निवेदन करता हूं, फिर से निर्मल कर सक, कुछ नहीं बिगड़ा है, फिर से निर्मल कर सकते हो तुम गंगा के धारों को, फिर दावानल कर सकते हो दहक रहे अंगारों को, फिर हुंकार बना सकते हो इनकलाब के नारों को, तुम मुट्ठी में कर सकते हो सूरज चांद सितारों को।
हम्म
महेंद्र जी भाई साहब, तुम मुट्ठी में कर सकते हो सूरज चांद सितारों को, तुम चाहो तो कतरा कतरा रत्नाकर हो सकता है, तुम चाहो तो कंकर कंकर शिव शंकर हो सकता है, तुम चाहो तो राम राज्य का दौर शुरू हो सकता है, और तुम चाहो तो भारत फिर से विश्व गुरु हो सकता है।
वाह भाई वाह वाह वाह, कमाल है भाई।
तब निवेदन कर रहा हूं कि सूरज का लाचार समर्पण हमको नहीं गवारा है, देश चरण में मस्तक अर्पण दृढ़ संकल्प हमारा है। भाई साहब फोटो ले ली आपने कि नहीं? वरना दोबारा ब्यावर आ जाऊंगा मैं, यही कविताएं सुनाऊंगा घर आके। हाँ, ये डर के मारे फोटो लेना भूल गए। सुनिएगा, सूरज का लाचार समर्पण हमको नहीं गवारा है। यार मैं इसलिए कह रहा हूं, ये परंपरा कोई हमारी भीख नहीं है, ये परंपरा हमारे बुजुर्गों से मिली है। तब निवेदन कर रहा हूं, याद करो जलियांवाला, जब मौसम आदमखोर हुआ। यार ऐसा ही तो जवान था जिसने जलियांवाला बाग की मिट्टी को मस्तक से लगा कर कहा कि मैं जब तक इसका बदला नहीं ले लूंगा तब तक चैन से नहीं बैठूंगा। वही तो व्यक्ति था।
वाह
याद करो जलियांवाला, जब मौसम आदमखोर हुआ, इनकलाब के नारों में तब बलिदानों का दौर हुआ। कौन सजा देता डायर को, कौन सजा देता डायर को, वो शासन ही हत्यारा था, पर उधम सिंह ने उस कायर को लंदन जाकर मारा था।
भाई गजब कर दिया कम से कम कमाल है भाई, बेहतरीन।
हमारी अपनी कमाई नहीं है, हमने तो पूर्वजों से प्राप्त किया है। अंगारों के पथ पर भी हम कभी मौत से डरे नहीं, सौ सौ घाव सहे सीने पर मरकर भी हम मरे नहीं।
हम्म,
बारूदी चिंगारी क्या है, दावानल से जले नहीं, और दीवारों में चिने गए पर धर्म युद्ध से टले नहीं।
वाह,
सैल्यूट है आपको भाई साहब, सैल्यूट है। कुछ ही लोग समझ पाते हैं, लोगों को पता नहीं कि जोरावर सिंह और फतेह सिंह को दीवार में क्यों जिंदा चिना गया, क्योंकि उन्होंने वो सब स्वीकार नहीं किया जो हमारे कई लोगों ने स्वीकार कर लिया। तब निवेदन कर रहा हूं, अंतिम पंक्तियां पढ़ता हूं। सूरज का लाचार समर्पण हमको नहीं गवारा है, सूरज का लाचार समर्पण हमको नहीं गवारा है, देश चरण में मस्तक अर्पण दृढ़ संकल्प हमारा है।
हाँ,
राम रावण का युद्ध हुआ, रावण धराशायी हो गए। लक्ष्मण को राम ने कहा कि जाकर राजनीति सीख कर आओ। लक्ष्मण कहीं ऐसी जगह खड़े हो गए कि रावण ने इनकार कर दिया, कुछ नहीं बताया। लक्ष्मण ने वापस आकर राम से कहा, भैया लंकेश ने कुछ नहीं कहा। तो राम खुद गए, साथ में जाकर उन्होंने कहा, लक्ष्मण जब किसी से प्राप्त करना हो तो उसके चरणों में खड़े होना चाहिए। चरणों में खड़े होकर दोनों भाइयों ने विनती की, तो रावण ने जो बात कही वो टिप्पणी करके अपना कविता पाठ का समापन करता हूं। रावण ने कहा, राम नीति तो मैं बताऊंगा, लेकिन इस भ्रम में मत रहना कि तुम युद्ध जीत गए हो। तुम युद्ध जीत नहीं पाए, युद्ध तो लंकेश ने जीता है। ये मेरी रणनीति थी कि तुम सोने के हिरण के पीछे दौड़ गए। ये मेरी रणनीति थी कि मैं भक्ति करके उद्धार नहीं कर, करवा सकता था। पूरे कुटुंब का उद्धार करने के लिए मैंने सीता का हरण कर लिया। तुम ये मत सोचना कि तुम बल में मुझसे ज्यादा हो गए। मेरे बल के आगे पूरे इंद्र के सारे देवता थर्राते हैं। पांडित्य में तुम बड़े हो गए, ये भी मत सोचना। तुमने जब रामेश्वरम की स्थापना की तो पंडित के रूप में रावण को बुलाना पड़ा। पांडित्य में भी तुम मुझसे कमजोर हो, सेना भी तुम्हारी बहुत कमजोर है।
चरित्र में भी तुम मुझसे ज्यादा बलिष्ठ नहीं हो। जिस सीता को मैंने एक साल से अशोक वाटिका में रखा है, मैंने चरित्र के ध्यान को, चरित्र को ध्यान में रखकर आज तक उनकी तरफ नजर उठाकर नहीं देखा। ये मेरी संस्कृति है, रक्ष संस्कृति, जिसमें मैं दूसरे की पत्नी को हर के ला सकता हूं। मैंने मेरी संस्कृति का आचरण कर दिया तो उसमें मेरा चरित्र दागदार नहीं हुआ है। इसलिए राम, ये मत सोचना कि तुम जीत गए, और तो और मेरे जीते जी मैंने तुम दोनों को अपनी सेना के साथ लंका में एक कदम रखने नहीं दिया है। तुमको सागर के तट पर रहना पड़ा है, और मैं, मैं जीतने का प्रमाण देता हूं। मैं तुम्हारे जीते जी पूरे कुटुंब को लेकर तुम्हारे धाम जा रहा हूं। राम देखो, मैं युद्ध जीत गया हूं। सूरज का लाचार समर्पण हमको नहीं गवारा है। देश चरण में मस्तक अर्पण दृढ़ संकल्प हमारा है।
हाँ,
नेत्र तीसरा खोलो शंकर, तप्त लहू की धारा है। नेत्र तीसरा खोलो शंकर, तप्त लहू की धारा है। नेत्र तीसरा खोलो शंकर, तप्त लहू की धारा है। और भारत मां का मस्तक हमको
प्यारा है।
मुझे आवाज नहीं आई सर, मुझे बहुत अपेक्षा थी आपसे। भारत मां का मस्तक हमको, भारत मां का मस्तक हमको। बहुत बहुत आभार, बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।